तो आइधिंग अभी हम लाइव आ चुके हैं आज ओ फिर से तुबह एफ आर पढ़ादा हमें और अब वापस हम आगे एसे फिर पढ़ने को अच्छा है ना बैक टूबह महनत करेंगे एड़ एवनिंग को साम को एस फिर में महनत करेंगे किसे बाइने पते हैं मुझे एफट तो लग रहा है देखो मुझे भी एफट फील होगा एफट तो लगेगा आपको भी एफट देना मुझे भी एफट देना पर पते एक अच्छी बात किया इसके चकर में ऐसा होगा कि मौर्निंग को हमरे एफ फर हो जाएगा है ना और ऐस साम को हो जाएगा और वह अगर खुद बढ़ते हैं और तो हम आलसी करते एक दिन में एक सब्सक्राइब लेकर बैठे रहे तो एक में पड़े रह जाते हैं तो अच्छा है मॉर्णिंग को हमने एफ आर कंप्लीट किया है ना एफ आर पड़ा एवनिंग को एस फम पड़ा त कि इसको मैं अपने टेलिग्राम चैनल ड्यक्रिप्शन में लिंक है टेली ग्राम चैनल जोईन कर लिजएगा आप लोग मैं टेलिग्राम चैनल पे गूगल ड्रेव लिंक है जिसमें हमारा कोशन बंग रहेगा सॉफ्ट कोपी ऐसे तो मैं रणिंग नोट्स हुए वो मैं मैं आपको प्रोवाइड करूँगा ग्लास के दोरान लिखूँगा एंड में चैप्टर खतम होने के बाद का अब बाद में प्रिंट निकालेगा अगर किसी को प्रिंट निकालेगा तो तो डेली बेसेज में प्रिंट निकालेगा ठीक है मैं SFM कोशिन बेंग मैं इसकी लिंक दे दे रहा हूँ और साथ में I think सभी जोइन हो चुके हैं न सभी जोइन हो चुके एक सेंग रूख जो मैं ये टेलीग्राम में पोस्ट कर देता हूँ और डेस्रिप्शन में लिंक के आप टेलीग्राम चैनल हमारा जोइन कर सकते हूँ वासे मैंने डाल दिया हूँ तो मैंने सारा चीज़ डाल दिया हूँ अब हम स्टार्ट कर सकते हैं तो आइधिंग आपके पास कोशन में अभी जर्यत नहीं है अभी कोई जर्यत नहीं है सच कोई रेक्वायर्मेंट नहीं है मैं एक बार बस ना वह जो लिंक है उसके त्रू में डाउन्लोड कर लेता हूँ मुझे आपको दो मिनिट का समय देना पड़ेगा ना चाहते वे भी देना पड़ेगा आपको दो मिनिट का समय मन यह देनेगा फिर भी देना पड़ेगा ठीक है तो मिट रुख जाओ बस फिर हम स्टार्ट करते हैं मज़ा आ जाएगा अच्छ SFMB पढ़के मज़ा जाएगा एंड मैं क्लास के दुरान SFMB कहूँगा AFMB कहूँगा ठीक है कि आगे मतले को तहना कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो आगे की तैयारी कर रहे है तो AFMB कहूँगा तो चलेगा ना कोई दिक्कत नहीं है अगर मैं AFMB कहूँगा तो यह मत समझ ले ना अरे मी 24 हमारे लिए नहीं पढ़ा रहे है नहीं नॉमबर 23 के लिए पढ़ा रहे है और हलाकि syllabus तो सेमी है तो कोई फरक तो है नहीं तो बैचेस अगर मैं AFMB पहूँगा लो तो को टेंसन वाली बात नहीं होनी छी चले मैं निकाल लेता हूँ सब कुछ ready कर ले देना तो को स्क्रीन देखेगा आप लोगो टेंसन ना लो चले में स्टार्ट कर सकते हैं भी यह आज की लास सिर्फ यूटूब में हम ले रहे हैं एंड कल से हम सॉफ्टर में ही मिलेंगे है न तो आप सभी को आइधिंक सॉफ्टर लिंक मिल गई होगी अगर नहीं मिली तो मैंने अल्रेडी टेलिग्राम में नंबर सेयर किया उस नंबर पर आप कॉल या वाटस अप कर सकते हैं वो आपकी मदद करेंगे चलिए तो आज के क्लास हम स्टार्ट करते हैं फॉर एक्स आज हम पढ़ेंगे और मैं फॉर एक्स बढ़ाने से पहले मैं आपको बताते हैं तो हम क्लास के दुरान क्या करेंगे क्लास के दुरान फटा फट से कंसेप्स आपको समझाया जाएगा उसके बाद सारे कोशन्स भी हम करेंगे कैसी है और कहीं पर भी तोड़ा सा भी लगे तो आप उसमें मेहनत कर सकते हो एफट दे सकते हो तो मेरे साथ बनी रहीगा अराम से और मैं श्यूरिटी देता हूं कि आपको एस फम बहुत ईजी लगने वाद है एस फम बिल्कुल भी टफ नहीं बहुत ईजी है और आपको बह इस फम बन जाएगा और लिटरली बता रहो एस फम रियल में आपका बन जाएगा देखना मेरे साथ पढ़ते रहो आपका बन जाएगा और मुझे बांज करके बताते ना मौर्णिंग में ऐसा लगा था मैं शूर हूँ कि आपको एस फार में बहुत मजाया होगा असुब ह ये खाट करेंगे अपर एस फ्लोग के साथ हम खतम करेंगे तो चलिए अब हम आज की क्लास स्टार्ट करते जहां पर हम सबसे पहले प्रेक्स चेप्टर हमस्टार्ट करेंगे इसके लिए कोई बैसिक एंडरसेंडिंग वगेरा की जरत नहीं है इस इस बाती चीजे होगी, बेसिक बाते होगी, वह सारी में इसके साथ करवाते जाऊंगा ताकि आपको कहीं पर भी कोई परिशा नहीं नहीं आ है, तो बेसिकली फोरेस के हम पढ़ेंगे क्या, फॉरें एक्षेंज की बात करें हम याँ पर, है ना फॉरेयरी exchange का transition करते तो foreign exchange transaction वगेरा करते तो उससे related जैसे कि मानलो for example मैंने US ते goods मंगवाया और US ते goods मंगवाया payment मैं करूँगा तीन मेने के बाद तो अब यहाँ पर मेरे country में चलता है रूपिया और US में चलता है डॉलर तो अब उससे Singapore dollar खरीदा था फिर वह Singapore dollar लेकि वहाँ पर हो गया था और फिर बाद में last में जब वह वापस आया एक मेने के बाद तो फिर से जो बच्चा कुचा Singapore dollar था उसको बेच के वापस उसने रुपिया ले ले क्योंकि वह उसका फिर क्या जाओंगा जिसे सबसे पहले मैं आपको समझाओंगा फोरेक्स के अंदर currency appreciation and depreciation सबसे पहले मैं आपको समझाओंगा उसके बाद bidhast का समझाओंगा मैं आपको कि bidhast का क्या चीज होती है और ऐसे करते currency appreciation and आप screen में ध्यान देते हो एकदम अच्छे से मुझे फोरेक्स का concept आपका बहुत अच्छा बना के देना है आप एक बार फोरेक्स का concept अच्छे से समझ जाओगे न तो फिर आगे आपको परिषानी या दिक्कत नहीं आने वाले अब मेरी बात एकदम ध्यान से सुनना एकदम अराम से सुनते हैं मान लो calculator आप सभी के बास है मान लो one calculator अगर 80 रुपीस में मिलते हैं एक calculator का आज का rate है मान लो कितना है आज मैं date ले लेता हूँ चलो 30 जूलाई को एक calculator का अदम 80 रुपीस है अब जरूरी कि आगे जाके बिस calculator का अदम ये रहेगा नहीं आगे जाके क्या पता है calculator का price बढ़ भी सकते है तो क्या पता है calculator का price घड़ भी सकते हम ले देखा है तो मान लो for example after one month मान लो after one month क्या हुआ calculator price अब दुकांदार के पास गए और दुकांदार ने बोला calculator का price जो है न इंक्रीज हो गया increase by 10% तो अभी अब गई एक मैने के बाद calculator खरीदने को और आपने उनको 80 रुपीज दिया और उनसे बोला कि मुझे calculator दे दो पर दुकांदार बोलता है नहीं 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 अब वो दिन गए अब calculator का price 10% से बढ़ गया है तो calculator का price 10% से बढ़ गया है तो आप मुझे बताओ 10 परसंट इनक्रिमेंट आप किस पे लगाओगे calculator पर लगाूगी कि calculator की price पे लगाओगे calculator मैंने मैं यह नहीं चाहिआ रुपिया 10% से बढ़ गया है मैं यह कहना चाहता हूं कि calculator 10% से price बढ़ गया तो calculator का price ही तो 80 रुपीbaje से और अगर price 10% से बढ़ जाएगातो 80 क्या बन तो 10% लगाऊंगा कि मेरा course को 10% बढ़ाऊंगा है ना तो उसकी जो price है वो 10% से बढ़ जाएगे तो आप मुझे बताओ ऐसे situation में one calculator का price कितना हो जाएगा आप बोलोगे rupees 80 plus 10% of 80 और या फिर आप बोलोगे rupees 80 into 1.1 चिरो भी बोल सकते हो दोनों में कोई अंतरमी दोनों का मतलब सीमी है 80 में 10% प्लस कर दो आप या फिर आप बोल दो दो को 10% से बढ़ने का मतलब क्या 1 रुपी का जो समान है वो 1.1 चिरो हो जाएगा अगर कोई item का price 1 रुपी है 10% से बढ़ेगा तो 1 रुपी क्या बन जाएगा 1.1 चिरो बन जाएगा अगर 10% से बढ़ेगा तो उसका समान 1 रुपी का वल्लू 1.1 चिरो बन जाएगा तो आप 80 into 1.1 चिरो बोल दो या फिर 80 प्लस 10% बोल दो तो इसका आएगा कितना ultimately equal रुपीज 88 आ जाएगा यह मुझे समझ में आ गया अब अगर मैं आपसे बुलो कि यह case 1 मान लो अब अगर मैं आपसे बुलो कि calculator price increased by मान लो अगर 8% से बढ़ता है यह second case मैं ने ले रहा है ठीक है मैं ले रहा हूँ अभी basic आपका 80 रुपीज था मान लो अफटर वन मन अगर calculator का बढ़ता है इस increase हुआ 8% से तो 1 calculator का दाम कितना होगा मैं जान मुझके calculator ले रहा हूँ बाद में मैं dollar लगा दूँगा यहाँ पर आपको समझाना है मुझे अच्छे से कि आप लोग का forex बहुत weak है जिसे मुझे strong बनाना है देखें रुपीज 80 प्लस 8% अफ 80 लिख दो आप या फिर आप लिख सकते हूँ रुपीज 80 इंटू 1.08 नहीं लिख सकते है आप आप बोलो कि अगर 8% से बढ़ने का मतलब 1 रुपी बन जाएगा 1.08 तो 80 रुपीज कितना बन जाएगा 80 इंटू 1.08 तो आप 80 इंटू 1.08 करो या फिर 80 प्लस 8% कर जो 88 जा 64 यानि 86.4 होगा आपका यह यह आ गया मेरा चलो मैंने यह समझ लिया तो अभी तो मैंने calculator का price बढ़ने का बात किया अब third case में मैं ले लेता हूँ एकदम ध्यान दोता बच्चे से समझ में आएगा calculator का price मानलो decreased कर गया decreased by 10% अगर एक मेने के बाद मानलो calculator का price पहले 80 रुपीज था और case 3 में मानलो calculator का price 10% से गिर गया 80 रुपीज था 10% से गिर गया तो हम क्या बोलेंगे therefore one calculator का revised price क्या होगा 80 रुपीज था 10% से गिर गया 80 माइनस 10% of 80 बोल दो गया और या फिर आप क्या बोल सकतो रुपीज 80 इंटू क्या बोल सकतो आप आप बोलोगे एक रुपीज का समान अगर 10% से गिर जाता तो वो कितना हो जाता 0.90 हो जाता है एक रुपीज का समान कुछ भी अगर वो 10% से बढ़ता है तो 1.10 होता है वो यह अगर वो 10% से गिरता है तो 0.90 होता है ना तो मैं 80 इंटू 0.90 लिख सकता हूँ यह आप घ्यान देना है यहाँ पर 0.90 लिखा मैंने तो यहाँ पर 80 इंटू 0.90 में कोई अपती आपको नहीं होने चाहिए तो कितना आए गई है यह 72 रुपीज आएगा तो यहाँ तक आपको बिल्कुल भी कोई परिसानी नहीं हुई यहाँ पर एकदम अच्छी से समझ में आया अब इसी के विपरित अब इसी चीज को समझाने के लिए तो मैं यह बोलना चाहता हूँ सुनो मेरी बात अब मेरी बात सुनो दे अब मालनो for example अब इसी चीज को मैं समझाना चाहता हूँ अलग वे में चलो ऐसे लेता हूँ 13th of July को मालनो 1 dollar का price रुपीज 80 है तो 1 dollar equal rupees 80 है आप इसे रुपी पर डॉलर भी बोल सकते हैं इसे रुपी पर डॉलर भी बोला जाते है रुपी पर डॉलर 80 इसका मतलब यह रुपी पर डॉलर यानि एक डॉलर पे 80 रुपीज लगेगा हमिबत है एक डॉलर महेंगा है डॉलर पावरफूल है एक डॉलर अगर आप दोगे तो आपको 70-80 रुपीज रुपीज मिल जाएगा मुझे भी जब यूटूब से income आती तो डॉलर में आती है मानलो 200 डॉलर आया 200 डॉलर आया तो उस पे 75-80 रुपीज मल्टिप्लाई करके मुझे रुपीया मेरे बेंग एकाउन में मिल जाते तो डॉलर पावरफूल है हमारा तो मैं यह कहना चाहता हूं कि वन डॉलर इक्वल कितना है रुपीज 80 है अगर वन डॉलर रुपीज 80 है अब मानलो ऐसा हो सकता है कि डॉलर भी appreciate कर जाए माइनस 10% कर दो माइनस कर दो वैसे यहाँ पर डॉलर एक डॉलर का अदाम 80 रुपीज है अगर डॉलर बढ़ेगा तो 80 में प्लस कर दो अगर डॉलर घटेगा तो 80 में माइनस कर दो तो अगर आप से कोई बोले कि डॉलर increase हो रहा है देख रहा मुझे बता हो क्या डॉलर की बात हो रही कि रुपिया की बात हो रही है रुपिया की तो बात होई नहीं दे आप जब मार्केट में जाते हो तो आप मलब मालों को वेजिटेबल का सौप बैठा हुए तो वह वेजिटेबल बेच रहे कि रुपिया बेच रहे या बीचने पर रुपेस 80 लगेगा या देना पड़ेगा डॉलर की बात हो रही है तो सीधी सी बात है अगर after one month after one month case one अगर डॉलर increase होता है 10% से मैं shortcut में लेखता हूँ अगर डॉलर increase होता है डॉलर increase वाला symbol दे दिया मैंने डॉलर अगर increase होता है 10% से तो बताओ revised one dollar का दाम कितना होगा हम बोलेंगे 80 plus 10% of 80 बोल देते और या फिर हम बोल देंगे rupees 80 into 1.19 यह आएगा rupees 88 यानि dollar तो पहले strong था ही और strong बन गया यहाँ dollar one dollar equal rupees 80 था अब one dollar equal rupees 88 हो गया तो जब भी जिसका base दिया हुआ है अगर वो बढ़ रहा है तो सीधा plus कर दो घट रहा है तो सीधा minus कर दो इसमें तो कोई आपत्ती वाली बात ही नहीं है ना यह दोको point number two में अगर मानलो dollar फिर से मैं ले रहा हूँ यहाँ पर चलो 8% ले रहा हूँ dollar अगर 8% से बढ़ता है तो revised 1 dollar का दाम कितना होगा rupees 80 plus 8% of 80 या फिर rupees 80 into 1.08 यह आ गया हम बोल देंगे rupees 86.4 यह बोल दिया और तीसरे वाले केस में अगर dollar मानलो 10% से गिरता है तो मोलेंगे ठीक है revised 1 dollar का दाम कितना होगा revised 1 dollar का दाम कितना होगा rupees 80 plus 10% of 80 और या फिर rupees 80 into 0.90 plus नहीं होगा minus होगा decrease हो रहा है न या फिर 0.90 0.90 मैंने क्यों लिखा one rupee है अगर one rupee किसी item का दाम है अगर वो मानलीजे 10% से गिरेगा तो point 9 0 हो जाएगा तो आपका यहाँ पर कितना आ जाएगा rupees 72 आ जाएगा तो मैंने यह आपको समझाने की कोसिस करो मैं अब यहाँ पर मैं आपको kraks समझाने की कोसिस करो मैं आपको यह बोलना चाहता हूँ कि अगर मालो रुपी पर डॉलर 80 है इसका मतलब यह कि वो एक डॉलर का भाव बता रहा है यह बताना चाहता है कि वन डॉलर इक्वल रुपीस 80 है और इसका मतलब यह कि अगर आपका वन डॉलर रुपीज 80 है मतलब भी एक डॉलर का दाम बता रहे है अगर एक मेहने के बाद एक दम अच्छे से समझ मैंगा आपको एक मेहने के बाद अगर मालो डॉलर एप्रेशियेट करता है 15% तो हम बोलेंगे रिवाइस्ट 1 डॉलर एक विल क्या होता हुँगा हम यह बताओ अब यह जो 80 जो है यह 80 को मैं 80 बाइवन एक बार जानोचके लिखता हूँ लिख सकते है 80 बाइवन भी 80 होते है आप मुझे बताओ 1 डॉलर का भाव 80 रुपीज है की नहीं है एक डॉलर का भाव 80 रुपी सी तो यह 80 रुपीस किसका भाव हुए मुझे पता सकती हूँ यह 80 रुपीस किसका कोट दे रहे है कि है यह बोलना चाहर है कि एक ड्लर का दम 40 रुपीस है यानि यह quote है जो दिया हुआ यह dollar का quote दिया हुआ और dollar अगर 15% से बढ़ेगा तो आप इस पे क्या करो plus 15% कर दो और या फिर 80 by 1 जो है आप इस पे into 0.85 कर दो into 1.15 कर दो आप इस तो कि एक रुपया बनेगा 1.15 तो आप 80 plus 15% कर दो या फिर 80 into 1.15 कर दो यह आ जाएगा कितना 90, 80 है 92 आ जाएगा आपका यह 92 आ गया आपका मैं फिर से लिख रहा हूँ अगर मान लो dollar गिरता है 12% से तो मैं बोलूँगा revised 1 dollar क्या होगा मैं जान मुझके 80 by 1 लिख रहा हूँ यह 80 जो है dollar का भाह हुए यह 80 किसका भाह हुए dollar का भाह हुए dollar अगर 12% से गिरेगा तो माइनस 12% कर दो और या फिर 80 by 1 एक रुपया बन जाएगा कितना 0.88 into 0.88 कर दो आपका 80 रुपेस में 12% हमने गिरा दिया कितना आएगा 68 आ जाएगा 68 नहीं आएगा गलत बोल दिया 8 और इधर 9.6 यानि 9.6 यानि 70.4 आजा गई यह 70.4 अब मेरी बात सुनू अब मेरा बात दिहान से सुना भी गदा मैंने यह कहा 1 डॉलर एक्वल रुपीस 80 है और मैंने यह कहा आपको कि जो रुपीस 80 है न यह क्या है यह dollar का भाह हुए यह dollar का rate है और इसी पे हम क्या कर सकते है पता है dollar increase या decrease लगा सकते है adjust कर सकते है मुझे यह logic आपको एकदम अच्छे से समझाना नहीं तो अगर अभी सीख लोगे न तो बाद में आपको परेशा नहीं नहीं है कि बाद में एकदम फटा फट से सारे question होंगे मतलब यह कहना चाहतो यह रुपीस 80 जरूर है यह 80 जरूर रुपी है पर यह rate dollar का है तो dollar अप होगा तो 80 प्लस कर दो dollar डाउन होगा तो 80 माइनस कर दो बस बात ख़तम आप dollar का up and down इसमें adjust कर सकते हूँ समझ में आया मुझे अब मेरी बात सुनो अगर one dollar equal rupees 80 है तो therefore one rupee क्या होगा equal one by 80 dollar होगा वन rupee equal क्या होगा one by 80 dollar होगा agree अगर one dollar equal rupees 80 है तो one rupee equal क्या होगा one by 80 dollar होगा इसमें भी कोई आपत ही नहीं आपको ये भी आपको समझ में आया आपकर तो ये अब code किसका बन गया ये अब रुपिया का code बन गया अब ध्यान रहे one by 80 dollar भी करोगे तो one by 80 डिवाइड करोगे तो numerator ही तो आएगा क्योंकि denominator का existence हमेशा खतम हो जाता है हलाकि इसका value आएगा कितना 0.0125 इसका value आएगा और वो 0.0125 हम ऐसे लिख सकते चलो one rupee equal 0.0125 dollar अब मुझे बताओ ये जो rate है ये जो rate है ध्यान से देखो इसको 0.0125 बोल दो आप या फिर इसको 1 by 80 बोल दो बात एक ही है क्योंकि 1 by 80 करने से तो 0.0125 आया था ये 0.105 जो है ये किसका rate है मुझे बता सकते हो ये रुपिया का rate है ये आपका रुपिया का rate है इस पर रुपिया increase है decrease adjust कर सकते हैं रुपी increase या decrease adjust कर सकते हैं यानि मेरा कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर ये 80 रुपी जो था डॉलर का भाह होता डॉलर अप एंड डाउन इसमें adjust हो जाएगा पर ये जो है ये रुपिया का भाह हो है रुपिया अप एंड डाउन इसमें adjust हो जाएगा और इसको हम एक और नाम भी दे सकते हैं इसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं और इसे हम ये 1 by 80 डॉलर भी कह सकते हैं 1 by 80 डॉलर भी कह सकते हैं अब एकदम maths आपको थोड़ा सा भी आता होगा तो आपको पता है denominator का कोई existence नहीं होता है existence होता है numerator का क्योंकि numerator value को denominator से divide करके single numerator निकाला जा सकता है मैंने भी ये किया 1 by 80 था तो 80 denominator को हमने खतम करके सिधा numerator का value निकाला तो numerator का ही existence होता है तो अब मैं अगर आपको each लिखवाओं में तो अब हम मुद्दे पर आ जाते हैं एकदम simple मुद्दे पर मैं आपको अगर ये लिखूं मैं ये लिखूं रुपी पर डॉलर या फिर ऐसे नहीं एकदम ध्यान से दूख मैं लिखता हूँ 1 डॉलर इकवल रुपीस 80 रुपीस 80 बई अगर मैं 1 लिखता हूँ तो आप मुझे बताओ एक डॉलर का भाव क्या है रुपीस 80 है आप इससे एक बार satisfy हो जाओ क्यो 1 डॉलर इकवल रुपीस 80 है जी है और क्यो 1 रुपीस इकवल 1 बई 80 डॉलर है है ना बस ये वाला ये वाला लाइन अच्छे सा समझ लो पूरा एकदम मजा आ जाए आप बस इतना मेरी बात समझो ये जो 80 रुपीस भले दिखर है पर ये डॉलर का रेट है है ना 80 रुपीस ये डॉलर का रेट है और 1 बाइ 80 जो है ये रुपिया का रेट है 1 बाइ 80 जो है रुपिया का रेट है मतलब आप मुझे बताओ 80 रुपीस है और काम नुमेरेटर का ही होता है दिनोमेरेटर का कभी कोई काम नहीं होता है तो आप मुझे बताओ 80 by 1 जो है वो किसका rate है यह dollar का rate है तो मैं क्या उपर वाला जो numerator है इसको मैं dollar का rate बोल सकता हूँ है ना तो यहनि 80 रुपीज हो है या फिर इसे 80 by 1 बोल दो 80 by 1 भी 80 होगा 80 by 1 जो है यह dollar का rate है तो इसलिए मैंने रुपीज 80 को dollar का rate रखा है और numerator भी इस पर 80 80 by 1 का numerator रखा है 80 है और 80 जो है वो dollar का rate अब मुझे आप से अगर पूछना हो कि रुपिया का rate बताओ तो क्या होगा रुपिया का rate 80 by 1 है कि 1 by 80 है देखो एक रुपिया का rate 80 by 1 है कि 1 by 80 मतलब मैं लंबा चोड़ा नहीं करवाना चाता हूँ उसके आपको problem आएगी मैं सौट आपको बस समझाना चाता हूँ मैंस आपको कि आपको यह समझो कि 1 by 80 जो है वो रुपिया का rate और 1 by 80 का numerator क्या 1 और 1 कहा है नीचे तो क्या मैं यह नीचे जो है यह रुपिया का rate है यह समझो आप यानि अब आपको बस मैं यह समझाना चाता हूँ अगर 1 डॉलर एक्वल रुपीज 80 है आप इसे रुपीज 80 बाई 1 लिख सकते हैं और यह जो 80 है यह डॉलर का rate है और यह जो 1 by 80 है यह रुपिया का rate है अब अगर हम कोई भी कोशन इस तरीके से solve करे हमें 80 का numerator 1 है और 1 कहां पर नीची है मतलब यह रुपिया का rate है 80 बाई 1 का numerator 80 है यह डॉलर का rate 80 बाई 1 हुआ रुपिया का rate 1 बाई 80 हुआ अब numerator में तो मैं अजस्ट करते हैं जो भी करते हैं तो अब मेरी बात सुनो अब अगर मैं बोलू आपको case 1 में कि डॉलर इंक्रीज रुपी पर डॉलर यहीं अब मैं यहां पर ऐसे लिखना चाहता हूं चलो मैं फड़ से लिखता हूं रुपी पर डॉलर इक्वल 80 है जाम पलेता हूं मैं लिखना चाहता हूँ रूपी पर डॉलर एटी बतो यहां पर कोटेशन रूपिया का दिया हुआ कि डॉलर का दिया हुआ यह कहना चाहता है कि रूपी पर डॉलर 80 मतलब भी कहना चाहता है 1 dollar equal rupees 80 रुपीज per dollar 80 यहनि per dollar rupees 80 है यहनि एक डॉलर का भाव दे रहा है यहनि एक डॉलर का भाव 80 रुपीज है और मैं 80 by 1 लिख दू तो मैं यह भी बोल सकता हूं कि एक डॉलर का भाव 80 by 1 है और एक रुपया का भाव 1 तो यहनि 80 वाला जो है यह किसका भाव यह dollar का rate है यह dollar rate है और 1 by 80 जो है यह किसका rate है यह रुपया का rate है यह रुपया का rate है पर बच्चे पता है confused होते है वो ऐसे लिखते है रुपी divided by dollar equal 80 by 1 मतलब रुपी 80 है dollar 1 है ऐसा मत करना यह मैस के चकर में cross rate में करोगे फर्ज जाओगे उसको दिमाग में लाना ही लिए वो सब कच्चरा अगर पहले से दिमाग में निकाल दो आप बस मेरा logic समझो एक डॉलर का भाव 80 रुपीज है यानि एक डॉलर का भाव यह है और एक रुपिया का भाव वन बाई 80 है तो मैंने यह लिग दिया अब अगर मैं करू कोई भी कोशेंट सॉल्ट तो अराम से होगा देखो मान लो डॉलर जो है कि कि इंक्रीज हुआ कि 15 परसेंट से तो रिवाइज्ड रुपी पर डॉलर 80 by one तो पहले से मैंने लिख के छोड दिया अब मुझे बताओ क्या बढ़ है डॉलर बढ़ आए कि रुपिया बढ़ है डॉलर बढ़ है कि ही घटा है पहली बढ़ बढ़ है तो डॉलr कॉन से है ये 80 डॉलर का भाऊ है कि 1 by 80 है नहीं 80 डॉलर का भाऊ है तो डॉलर बढ़ा है तो numerator में मैं 15% प्लस कर दूँगा और या फिर मैं ऐसे लिख सकता हूँ 80 by 1 जो है numerator में into 1.15 कर दूँगा मैं मेरा answer आ जाएगा आप मुझे answer बता दूँआ पर ये पहला वाला case दूसरा वाला case डॉलर increase हुआ 19% से तो revise रुपी पर डॉलर कितना होगा मैं लिखूंगा 80 by 1 है न अब डॉलर का भाऊ तो 80 है कितने बाद चिला चिला के समझाओ डॉलर का भाऊ 80 by 1 है रुपिया का भाऊ 1 by 80 है तो डॉलर का भाऊ 80 है और डॉलर ही 19% से बढ़ रहा है तो उपर वाले को 19% प्लस कर दो या फिर 80 by 1 into 1.19 कर दो इस cancer आ जाएगा मुझे पता दो फिर अगर मानलो डॉलर गिरता है डॉलर 12% से गिरता है मानलो तो क्या करें रिवाइज रुपी पर डॉलर क्या करें अभ मेरी बात सुनो 80 by 1 भले कीड़ा है पर गिरा कोन है डॉलर ही तो गिर और डॉलर का भाऊ तो 80 by 1 है उपर वाला तो डॉलर अगर गिर है तो मैं 80 माइनस 12% कर दूँगा और या फिर 80 by 1 into 12 गिरने वन वन के भाव वन अगर आइटम का वैल्लू है और 12% से गिरेगा तो कितना आएगा पॉइंट एट या चाहेगा इस कंसर आ गया ऐसे और लेता हूं एक माल लो डॉलर आपका गिरा 9% से तो रिवाइज्ड रूपी पर डॉलर कितना आएगा 80 by 1 है डॉलर का भाव कितना है 80 रूपी से एक डॉलर का भाव कितना है 80 रूपी से आपका है ना 80 रूपी से अब ये 9% से गिरेगा तो माइनस 9% करूँगा और या फिर 80 by 1 into 0.9 वन तो इस तरीके से क्या मैं इन चारों का वलू निकाला हूँ मैं आप कोई कॉमन चीज बता रहा है पर देखो हर जगा में डॉलर बढ़ा या गीरा है तो डॉलर का भाव तो मैंने कहा था यह वाला देखो पहले यह लिखके छोड़ देना हमेशा अभी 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 एक्जाम म होगा तो 80 माइनस कर देंगे देखो पहले दो केस में इंक्रीज हो रहा है तो मैंने प्लस किया है दूसरे दो केस में डिक्रीज हो रहा है तो मैंने माइनस किया पर जो भी किया मैंने नियूमेरेटर में किया क्योंकि नियूमेरेटर वाला ही डॉलर का भाव हुए तो डॉ पहले वाला आ रहा है कितना 92 आ रहा होगा पहले वाला है ना दूसरे वाला कितना आएगा आपका कल्कुलेटर फिर से कहां गिया 80 इंटू 1.19 यह आ गिया 95.2 तीसरा वाला 80-12 परसेंट 70.4 एंट चोथा वाला 80-9 परसेंट 72.8 समझ में आया अब मुद्धा आएगा चलो अब पांचवा केस में लेता हूं इस बार में रूपिया लेता हूं रूपिया मालो इंक्रीज़ वा 15 परसेंट अब आएगा न मचा अब मचा आएगा आपको डेखो रिवाइज रूपी पर डॉलर कितना लेगे जरूरी एक्जाम में यह सब चीज़ क्लियर नहीं होगा तो पंग आएगा मुस्किल आएगा इसलिए जरूरी इसलिए क्लियर कर लो जो इंपोर्टन चीज़े वो मैं पहले क्लियर करवा दे रहाँ आपको मैं तो रिवाइज रूपी पर डॉलर क्या होगा 80 बाइवन मैं बताओ 13 परसें इंक्रीज हो रहा है अब रूपिया है यह तो यह तो क्या रूपिया है रूपिया का भाव क्या है 1 बाइटी है दिनोमिनेटर वाला रूपिया का भाव एदिखा जातू क्योंकि एक डॉलर का भाव 80 बाइटी बाइवन है एक रूपिया का भाव बाइटी बाइटी है तो अब मुझे जो भी छेलचार करना वो निमेटर के साथ नहीं करուगाकि denominator के साथ करूँगा क्योंकि 1 by 80 आप इसको ऐसे उल्टा पड़ो 1 by 80 है यानि उल्टा है ये है ना इसका रुपिया का भाव का numerator यह है मैं रुपिया का भाव का numerator 1 है 1 by 80 है तो मैं इसके साथ छेड़चाड करूँगा तो आप बताओ 13 परसेंट से बढ़ रहा है 1 प्लस 13 परसेंट कर देता हूँ और 80 by 1 into 1.13 कर दो आप 1 प्लस 13 परसेंट कर दो या फिर 1 into 1.13 कर दो एक्वल आएगा 80 by 1.13 70.80 70.80 आएगा आपका 70.79 ने इसको 70.80 कर दिया हमें हम इस तरीके से निकाल लेंगे खटा वाल रूपिया इंक्रीज वा 6 परसेंट से तो बताओ revised बैक रूपिया बोला एस इटी चोड़ रहे हैं हम निकाल रहे है रूपिया बोला बढ़ा 6 परसेंट तो रुपी पर डॉलर तो 80 बाई 1 है और रुपिया बढ़ा है नीचे वाला डिनोमिनेटर बढ़ा है 6% से और या फिर 80 डिवाइड बाई 1 इंटू 1.06 लिख देते हैं तो यह आएगा 80 डिवाइड़ 1.06 यह आ गया 75.47 75.47 आगे आपके हैं अब आगे एक और और दो करवात हूं मालो रुपिया गीरा इस बार रुपिया गीरा 11% से तो बताओ क्या करोगे रुपी पर डॉलर 80 बाई 1 तो आपको लिखना है रुपिया कौन सा इडिनोमेटर वाला डिनोमेटर गिरा है तो माइनस 11% होगा और या फिर 80 डिवाइड बाई 1 इंटू माइनस 11% 1 में 11% गिरा होगे तो इंटू 0.89 आएगा यानि एक्वल 80 डिवाइड बाई 1 इंटू 0.89 क्या होगा 0.89 या फिर 1-11% भी 0.89 होगा आपका 80 divided 0.89 89.88 89.88 आगया हमारा फिर आगे 0.8 करते हैं रूपिया मानलो गीरा है 3% से तो रिवाइजड रूपिय पर डॉलर क्या होगा 80 divided by 1 लिखता हूँ 1-3% और या फिर 80 divided by 1 into 0.97 80 divided 0.97 या आगे 82.47 चलो जी तो मतलब बस मुझे इतना ही आपको समझानात है यहां पर कि रूपिय पर डॉलर अगर 80 by 1 है तो यहां पर आप रिवाइज अगर फ्यूचर में क्या होगी है यह देखा जा तो forward rates होगे देखा जा तो अभी जो हम यह निकाल रहे है यह forward rates होगे अगर forward में अगर future में dollar premium में रहा या discount में रहा तो क्या revise रुपी पर dollar होगा अगर future में रुपिया premium में रहा या रुपिया discount premium और discount ही बढ़ रहे दिखा जा तो यह appreciation डप्रिशेशन आप इसका दूसरा नाम भी कर सकते हो appreciation डप्रिशेशन डप्रिशेशन जो मैं पढ़ा रहा हो मैं लेता हूं dollar per pound dollar per pound लेता हूं मैं 1.20 डॉलर पर pound लेता हूं मैं 1.20 तो यह क्या होगा 1.20 divided by 1 है अब आप मुझे बता सकते हूं dollar per pound 1.20 क्या कहता है यह कहना चाहता है यह तो यह आप मुझे बता ओ यह जो 1.20 यह किसका बहूँए पांड का बहूँए आप मुझे बता हूं जो भी होगा वो किसमे करोगे numerator में छेट-छाड करोगे और अब मुझे बताओ अगर 1 pound equal 1.20 dollar है तो 1 dollar equal कितना होग 1 by 1.20 pound 1 dollar कितना होगा 1 divided by 1.20 तो इसका उल्टा कर देंगे अगर इसी को उल्टा कर देंगे 1 by 1.20 तो डॉलर का भाव बन जाए dollar में जो भी up and down होगा वो हम कहां करेंगे दिनों मिलेटर में adjustment करेंगे तो अब हम इसका भी example हमने समझ लिए अब मान लो for example forward rates लेते हम अगर मान लो dollar increase होता है 10% से तो अब मुझे सीधा हम इसको उल्टा उल्टा नहीं करेंगे सीधा हम बता देंगे revised dollar per pound क्या होगा future में 10% से dollar बढ़ेगा तो future में dollar per pound का क्या rate होगा हम लेखिएंगे 1.20 by 1 अब मुझे बताओ dollar बढ़ रहे dollar तो denominator है dollar बढ़ रहे dollar तो denominator है और denominator बढ़ रहे तो plus करेंगे कितना से 10% से बढ़ रहे या फिर हम लिखेंगे 1.20 divided 1 into 1.10 यानि ये आएगा 1.20 divided 1.10 देख लो कितना अंसर आ रहा है 1.0909 क्या आगे हमारा ये पहला अब इसके बाद आगे में लेता हूँ इस बार pound लेता हूँ pound मानलो गिर रहे है 5% pound मानलो 5% से गिर रहे है revised dollar पर pound क्या होगा 1.20 by 1 तो मैं लिख देता हूँ पहले अब pound कहा पर है pound तो numerator है numerator गिर रहे है तो minus 5% और या फिर 1.20 by 1 तो ही numerator गिर रहे है मतलब 1 में 5% गिर आओगे तो क्या आएगा 0.95 आएगा यानि कितना आ जाएगा answer देख लो 1.20 का 0.95 1.14 होगा क्या तब हो 1.14 आ जाएगा अब एकदा मच्छे से समझ में आ रहा है मुझे फिर next 3 वाले में इस बार लेता हूँ चलो pound चलो dollar ले ले लेता हूँ dollar मान लो बढ़ गया 6% तो रिवाइस dollar पर pound जो है वो कितना आएगा एकदम अच्छे से ध्यान दे दो भी फिर फटा फट कुशन होगे सारे के सारे हमारे 1.20 divided by 1 हो गया हमारा अब यहाँ पर देखो dollar कौन सा नीचे वाला है यह देखो उपर वाला था pound है नीचे वाला dollar है dollar बढ़ रहा 6% से तो 1 प्लस 6% कर दो या फिर 1.20 1 into 1.06 आ जाएगा answer चौथे वाला dollar इस बार pound लेता हूँ pound बढ़ रहा है 13% से dollar पर pound कितना revise dollar पर pound कितना आएगा आपका यह देख लेते है 1.20 divided by 1 pound का भावत है रहा है pound तो उपर वाला है उपर वाला 13% से बढ़ रहे है 1.20 by 1 देख लो आप एकबर कितना रहा है 1.20 प्लस 13% 1.356 इस तरीके सब अराम से प्रैक्टिस करोगे मैं आपको एक कोश्चन सेल्फ करने के लिए देके छोड़ देता हूं यह मैं नहीं करूंगा यह आप घर में खुद करोगे जो अभी कर सकता है फटाफट अभी कर लेगा SGD बाइन 0.3056 है ठीक है तो अब बताओ यह वाला रेट किसका होगा एक यहन पर इतना SGD हो रहे है यह 1 कब हो बता रहा है और यह बता रहे है ईजीटी कब हो तो अब अगर आपको बोलो कि SGD बढ़ रहे 13% से SGD गिर रहे 12% से यहन बढ़ रहे 10% से यहन गिर रहे 9% से आप मुझे रिवाइज बता दोगे एसी डी बाई यह वोगा आप इतने हुश्यारण अब बन गए है बता दोगो अप COVID एतने उश्यार अब बन गए ले मुझे आप बता दोगे तो अभी बता दो या बात में बता देना आप के उपर भ्यें आपल यहां पर एक बार लिक्ट चोड़ दीता हूं आप लोगे लिए कि आप देखो ये वाला जो एक येन का बहु बता रहे है तो ये येन का रेट येन का पिंड़ाउन उपर छेट-छार करना है ये एक SJD का रेट है SJD का बहु छेट-छार नीचे अमे करने है अब होगा तो प्लस-माइनस होगा तो यह आप मतलब प्लस ये मंदलब माइनस और SDD अगर कुछ होना है तो नीचे प्लस माइनस होगा ये उपर प्लस माइनस होगा इस तरीके सब अराम से forward rates निकाल सकते हो कोई परिशानी नहीं आई या अराम से forward rates निकाल सकते हो अब मुझे आपको फोरेक्स में आपका थोड़ा सा एक बार है ना स्ट्रॉंग कर दिता हो फास्टर बैची है मैं स्ट्रॉंग कर दिता हो एक बार कंसेप्ट फिर एकदम मतलब आप उड़ोगे एकदम पंची बनके उड़ोगे आराम से देखो रुपी पर डॉलर 80 यानि 80 बाइवन जो भी बो अन्रेट इन भार है 100 गटाओं गांग तो कितना बनेगा कि नहीं बनेगा इतना मुझे पता है अगर 100 को 10 परसंट से बढ़ाओं गे तो 110 बनेगा इगरे बात सुन्झे पिए से 110 जो है इसको 10% घटाओंगा तो क्या 100 नहीं बनेगा मैंने कहा कि एक 100 था 100 को 10% से बढ़ा दिया तो वह 110 बन गया अब मुझे लगा अच्छा 10% बढ़ा दिया है 110 हो गया अब एकाम करो 10% गिरा तो 100 हो जाएगा आप ऐसे भोलोगे 100 का बेस था 10% बढ़ा दिया है 110 हो गय अगर आपका मैस थोड़ा सा भी अच्छा है मुझे बताओ क्या यह होगा क्या यह होगा यह नहीं होगा आप चेक कर लो 110 में 10% घटाओगे तो आपका नहीं नहीं होने वाला यह इसके पीछे का कारण भी मैं आपको बता दो देखो 100 में मैंने प्लस किया था 10% of 100 तो यह 110 होगे और फिर बाद में 110 जो था उसमें मैंने माइनस किया जरूर 10% पर 10% वो 110 में माइनस हो रहा है और इसी वज़े से यह 100 नहीं आ रहा है यह 99 यह नि कहने का मतलब यह समझ जाओ कि अगर आपने पहले increase किया 10% से तो बाद में आप 10% से decrease नहीं कर सकते नहीं कर सकते आप समझ में आया अगर कोई base है उसको 10% से बढ़ाया जाएगा तो बाद में उसको 10% से गिराया नहीं जा सकता simple math से और वही चीज में अब यहां पर लगाना चाहता हूँ अब मैं आपको क्या कहना चाहता हूँ सुनो मेरे बात रूपी पर डॉलर अगर 80 है अगर मैं आप से कहूँ कि डॉलर एप्रिशियेट किया 10% से तो देखो डॉलर एप्रिशियेट करेगा 10% से किसके एगेंस्ट रूपी के एगेंस्ट ही तो करेगा डॉलर एप्रिशियेट करेगा 10% किसके एगेंस्ट रूपी के एगेंस्ट इसका मतलब कि dollar strong होगा और रुपिया weak होगा तो आप simple सी बात समझो अगर रुपी पर dollar 80 रुपी से और dollar 10% से बढ़ जाएगा तो अमेरिका में खुस होंगे अमेरिका वाले और इधर इंडिया वाले दुखी होंगे क्योंकि dollar strong होगा और रुपिया weak होगा तो ये तो समझो दोनों में opposite relation है अगर dollar appreciate होगा रुपिया के against 10% तो therefore क्या आप ऐसे कर सकतो कि रुपिया जो है वो depreciate होगा 10% against dollar मतलब अगर dollar appreciate करेगा 10% से रुपिया के against तो आप बोलोगे कि रुपिया depreciate करेगा 10% against dollar क्या ये line मैंने सही लिखा है बोलो हाया ना क्या ये line मैंने सही लिखा है बोलो हाया ना मैं ये कहना चाहता हूँ कि dollar अगर 10% से बढ़ेगा रुपिया के against में तो रुपिया जाहिर से बाते गिरेगा डॉलर के एगेंस में लेकिन क्या वो 10% से गिरेगा क्या वो 10% से डप्रिशेट होगा मैंने ये तो समझा भी ये possibility नहीं है वो 10% से नहीं गिर सकता बट आपको पता है IECA बहुत सारे कोशन में ऐसी गरवड़ी का रखा हुआ IECA पहले नहीं गरवड़ था पहले IECA का मैटरिल बहुत अच्छा था फिर बाद में पता नहीं कौन बच्चा आया है ना जो Board of Studies में आया उसने मैटरिल में छेरचार कर दिया और उसने ऐसा मैटरिल में छेरचार किया और उसने ये बोल दिया कि अच्छा डॉलर अगर 10% से बढ़ रहा रुपया के अगेंस्ट तो रुपया 10% से गेरेगा डॉलर के अगेंस्ट मैं तो कहता हूँ उस बंदे को IECA हटा के नर्सरी केची में एडमिसन दिलाओ या क्लास 5-6 में एडमिसन दिलाओ ये वाली हालत है उसकी तो ये पूरा का पूरा गलत कंसेप्ट है जिसको मैं वरिफाई भी करवा दूँँगा 10% की कोई बात नहीं है इसको मैं एक बार 5 मिन लगे का मैं वरिफाई भी करवा देता हूँ देखो रुपी पर dol 10mm है तो आपका रुपी पर डॉलर क्या होगा अगर 10% से बढ़ेगा तो अगर डॉलर 10% से बढ़ेगा तो रुवाइट रुपी पर क्या होगा 80 प्लस 10% equal 80 डो होगा यह हमने देखा अब यहाँ पर सुनो अगर रुपी पर डॉलर एटी है तो मतलब डॉलर पर रुपी क्या होगा वन बै एटी रुपी पर डॉलर अगर एटी है तो डॉलर पर रुपी होगा वन बै एटी और वन बै एटी का मतलब क्या है 0.0125 यह मैंने दिखा अब वापस से revised रुपी पर डॉलर अगर 88 है तो revised डॉलर पर रुपी क्या होगा 1 by 88 1 divided 88 कितना होते है 0.011 3636 0.01136 36 ठीक है 0.0113636 यह मैंने निकाला तो मतलब आप देखो रुपीया यह रुपीया का भाव होगे दुनों रुपीया तो गिर रहे तो रुपीया क्या depreciate हुआ यस रुपीया depreciate हुआ बता सकतो कितना गिर है देखो डॉलर 80 से 88 हुआ डॉलर जब 10% से बढ़ा तो रुपीया देखो 0.0125 से 0.01136 हो गया तो रुपीया तो देखो यह आपर गिर रहे यस रुपीया तो यह आपर गिर रहे है ना रुपीया आपर गिर रहे तो रुपीया कितना गिर रहे पहले 0.0125 था अब यह गिर के कितना हो गया 0.01136 यह गिरा कितना 0.0011364 0.001 इतना गिरा आई है 0.001 0.001 364 ये इतना गिरा कहां से गिरा आई है 0.0125 से तो गिरा पहले तो 0.0125 बी दा यहां से गिर के इतना हो गया इतना यहां से गिरा into 100 कर दू into 100 divide 0.0125 ये दो को 9.09% आ रहा है समस्थ 9.09% depreciate हो रहा है तो आपको यहां पर math simple math दिख रहे हैं आपर simple math आपको यहां पर दिख रहे है कि जब dollar 10% से बढ़ा तो उसी का मैंने consequence निकाला कि रुपिया जो है 9.09% से गिरा है तो आप ये तो समझ लो अभी यहां पर आप अभी यहां पर क्या समझोगे यहां पर कि अगर आपका dollar 10% से बढ़ रहा है तो रुपिया आपका ठीक से नुझाओ बहुत important है ठीक है तो dollar मैंने कहा कि अगर 10% से बढ़ रहा है तो आपका रुपिया गिर रहा है पर 10% से नहीं गिर रहा है 10% से थोड़ा कम 9.09% से गिर रहा है उसके पीछे का कारण भी यही concept है और यही concept में यहां पर आपको प्रूव भी करा देरो देखो पहले 100 था 10% बढ़ने पर यह 110 हुआ अब मुझे वापस से 110 से 100 पे आना है न अगर तो मुझे 10% नहीं गिराना है मुझे कुछ और गिराना है देखो कितना गिराना है कितना गिराना है 10 गिराना है एक सेगड न हेलो हां कितना मिल गयो ना अच्छा ठेक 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 अच्छा अच्छा ठीक है जना ठीक हमाफून करें एक्स्टीमली सोरी बहुत इंपॉर्टेंट कॉल था चलो 10 कहां से आपका जो 110 से मुझे 100 पे पहुंचाना है मतलब मैंने यह समझाया पहले 100 को बढ़ा के 110 बनाया अब 110 से वापस 100 में आना चाता हूं तो जब मैंने 100 को ब अटा के मैं 100 में पहुंचना चाता हूं तो मैं 10 गिरा हूंगा पर 10 कहां से गिरा हूंगा 110 से तो गिरा हूंगा इंटू 100 आप देखलो यह 9.09 परसंट होगा आपका ही तो वही मैं कहना चाता हूं अगर आप पहले 10 परसंट से बढ़ा होगे तो बाद में 9.09 परसंट से ग तो दूसरी currency का ठीक है सिवाने जी कहते हैं कि इस वेरी important person हां important person है तो सुनो मेरी बात मैं बस आपको यह समझाना चाहता था आपको यह clear हो गया अब मेरी बाद ध्यान से सुनों अब एक्दम ध्यान से सुनों एक्दम अच्छे से मैं कुछ example आपको करवाने वाले मैं लेता ह मैंने 19% से बढ़ाया था ठीक है अब मेरी बाद ध्यान से सुनों अगर dollar 19% से बढ़ेगा तो मुझे आपको यह कहना है कि ऐसा situation में क्या रूपिया जो है वो 19% से गिरेगा यह नहीं हो सकता ऐसा ऐसा नहीं हो सकता यह impossible यह impossible ऐसा नहीं हो सकता अगर dollar 19% से बढ़ेगा तो रूपिया 19% से नहीं गिरेगा तो कैसे गिरेगा इसका बहुत सा रोपाई है एक तो मैं आपको simple math एक line draw करके मैं आपको समझा सकता हूँ इसके एकदम simple सा इस तरीके सा line draw करो आप किसी को भी base ले लो मैंने 100 एक base पकड़ा अब one को भी base ले सकते हो चाहो तो मैंने 100 को base लिये तो बताओ अगर dollar 19% से बढ़ेगा तो 100 कितना होगा अगर dollar 19% से बढ़ रहा है तो 19% increase हुआ है तो यह 100 बन जाएगा 119 अब मुझे वापस से गर 100 में आना है वापस से मुझे 100 में आना है तो मुझे 19 गिराना होगा 19 value बोल रहा हुआ है 19 गिराना होगा कहां से गिराना होगा 100 19 से गिराना होगा 100 से गिराते तो 19% आता है पर मुझे 19 जो वो कहां से गिराना है 119 से गिराना है into 100 अगर हम करेंगे तो मेरा आएगा percentage 15.97 यह मेरा आएगा 15.966% तो अब मैं यह कह सकता हूँ अब मजाएगा अब मजाएगा देखो ट्विस्ट आएगा भी मैंने यह कहा कि अगर डॉलर 19% से बढ़ेगा तो रुपिया जो है वो 19% से नहीं गिरेगा वो गिरेगा 15.966% यह दोनों बराबर है अगर डॉलर 19% से बढ आके दिखाता हूँ अब देखो रुपी पर डॉलर में दू तरीके से निकालों रुपी पर डॉलर कितना 80 है 80 को मैं 80 बाइवन लिख सकता हूँ एक बार पहले यह वाला लगाता हूँ 19% से डॉलर बढ रहे है डॉलर का भाव कौन से 80 है की वन बाइटी है यह डॉलर का भ मज़िदार चीज आपको सिखा रहा हूँ मैं आपको अब मेरी बात सुनो यह तो मेरी यहाँ पर लगवा दिया यह वाला अब रुपिया का भाव देखो रुपिया 15.966% से गिर रहे है रुपिया का भाव 80 बाइवन है की 1 बाइटी 1 बाइटी है और यह गिर रहे है यान माइनस 15.966% अब आप देखो इसका अंसर 80 प्लस 19% कितना आते हैं 80 प्लस 19% कितना आते हैं 95.2 आते हैं और इधर भी कर लो 1 माइनस 15.966% 0.84034 80 divided 0.84034 यह भी देखिलो 95.199 यह आएगा यह वाल देखिलो दोनों मामले में वो अंसर आ रहा है यानि आप यह वाला भी लगा के अंसर निकाल सकते हो यह वाला भी लगा के अंसर निकाल सकते हो मतलब मैंने आपको आप ये चीज़ सिखा दिया कि ऐगर एक करेंसी का अप्रिसेशन निकाल सकते हैं बताहूं मजय आया कि नहीं आया कि बहुत फिनेनकों सिखाया बताओ मजय आया दिया और रुपिया का depreciation मैंने नीचे लगा दिया दूनों का अंसर अपनी आप पर फेक्ट लिया गया एक और कोशेंट कर लेते तब ही तो क्लियर होगा तब appreciation depreciation पूरा मेरे end से मैं clear करवा दूँगा बस एक बाद मुझे बता दो कि जो मैं सिखारों practically मज़ा आ रहा की नहीं आ रहा है फिर जब कोशेंट मैं apply करोगे न मज़ा आ जाएगा सज बता रहो मज़ा आ जाएगा आपको एक्दम अभी तोड़ा सा stress देतो concept एक बार बिल्ट अप कर देता हूँ इसकी बाद मैं आपको क्या करूँगा बिडास कच्छे से समझा हम एकदम दोड़ेंगे इसलिए आप यह टॉपिक में और क्या करोगे बिडास में मेरा साथ दोगे इन दोनों जगह में टाइम दे देंगे फिर तो फास्टर सुरू हो जाएगा हमारा है ना हितेज जी बोरे सर डेरिवेटिस से ड़ लगता है काफी समा लेना अरे मैं हू अब इक होते हैं न गौकोनेट वाटर बना दूँगा टेस्टी टेस्टी टेंसन नहीं ना लो आप इदम कोकोनेट वाटर बना कि पी जाएंगे अब एको लेता हूं येन पर सिंगापूर डॉलर 0.6057 एकदम घटिया सालिया मैंने येन पर सिंगापूर डॉलर 0.6057 मालो सिंगापूर डॉलर जो है ये आपका गिर रहा है 8% से तो ये तो शूर है कि येन बढ़ेगा अगर एक करंसी गिर रहा है तो दूसरा करंसी बढ़ेगा क्या ये येन 8% से बढ़ेगा बिल्कुल नहीं बिल्कुल नहीं क्योंकि हुई नहीं सकता ये चीज़ तो और इसको हम निकाल कैसे सकते हैं हम 100 क बेस लेते 8% अगर गिरेगा तो 108 मत लिख देना पिछली बारी तो मैंने आपको क्या लिखा था 100 था 19% बढ़ रहता तो मैंने 190 लिखा था इस बारी क्या हो रहा पता है 8% गिर रहा है तो 8% गिरेगा तो ये बनेगा क्या 92 बनेगा 100 ए 8% गिरेगा तो 92 बनेगा अब मैं इसे वापस से कहा लेके जाओंगा 100 पे मुझे लेके जाना है बला अपनी जगा पे लेके जाना है देखो यहाँ पर भी 100 था हंड्रेड नैंटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटी कितना गया 8.695 8.6956% तो अब यहाँ पर आएगा ना मज़ा अब मैं आपको यह समझाना चाहतू मैंने यह का कि SGD जो है वो आपका 8% से गिरेगा तो आपका Yen जो है न यह आपका बढ़ेगा 8.6956% अब हम लगा देते हैं देखो Yen by SGD क्या 0.6057 by 1 है अब SGD अगर गिरेगा SGD का भाव कौन सा है मुझे पहले बता दो यहाँ पर आप SGD का भाव यह बाला है क्योंकि 1.6057 और यह भाव किसका यह Yen का भाव है equal हम लिखेंगे 0.6057 by 1 अगर SGD 8% से गिरेगा तो minus 8% यहाँ पर करना पर क्योंकि उपर वाला है और अगर Yen बढ़ेगा 0.6057 by 1 लिख देता हूं में इवार बस प्रैक्टिस करना फिर घर में जाके review करना सब क्लियर हो जाएगा 0.6057 divided by 1 है आपका अब यहाँ पर आप देखो Yen जो है बढ़ रहे 8.6956 परसंट से और Yen कहाँ है नीचे वाला नीचे वाला प्लस होगा प्लस 8.6956 परसंट आप देख लिए ना दोनों का अंसर वही आने वाला देख लोग 1.086956 1.0572 अब आपको यह तो मैंने सिखा दिया भी वरिफय करके प्रूफ करा कि भी मैंने सिखा दिया आपको कि आपका दोनों जगा में मामला सही है मतलब आपको यह मैंने वरिफय करा दिया कि एक करंसी अगर जितना परसंट से बढ़ेगा जरूरी नहीं दूसरा करंसी उतना परसंट से गिरी नहीं सकता कुछ अलग होगा आपका तो अभी है मैं और बस दू एक्जामपल करूंगा फिर मैं बिडास में आ सकता हूं मैं अब मैं वरिफाइन ही करूंगा अब मैं बस सीधा निकाल के दिखाऊंगा अपको मैं मैं लेता हूं चलू तॉलर भाई यूरो दॉलर भाई यूरो 1.156 है माल लो आपका डॉलर गिर रहा है 5% से तो मैं पता है यूरो जो है वो 5% से नहीं बढ़ेगा यह मैं पता है ऐसा नहीं हो सकता हम अब क्या करेंगे हम इसके थूर निकालना चाहते है यूरो कितना से बढ़ेगा तो हम वापस से वही लेंगे अपना हम मुलेंगे 100 का 20 पकड़ते हैं अगर 5% से गिर रहा है तो यह 95 होगा फिर से आपको 100 में लेके जाना है तो मुलेंगे 5 आपका परसेंटेज तो हम सीधा निकाल लिख सकते हैं अगर फाइव परसेंट से गिएगा तो यूरो आपका बढ़ेगा 5.263 परसेंटेज बस बात खत्म है अनादर एक्जाम्पल लेते हैं एक और एक्जाम्पल लेता हूं में रूपिय पर पॉंड 59.50 मैंने लिए रूपिया अगर मालनो 10 परसेंट नहीं तो कुछ 15 परसेंट रूपिया अगर 15 परसेंट से बढ़ेगा तो पॉंड आपका कितना से बढ़ेगा कुशंट मर्ग और इसके लिए मैं क्या करूँगा मैं ले लुँ दूँगा 100 का बेस अ बनेगा 115 ठीक है और इसको वापस से मुझे 100 पे लेकि जाना है तो मैं बोलूँगा 15 गिराना है मुझे कहां से गिराना है 115 से गिराना है इन्टु 100 115 को वापस है 100 में पहुचाना है तो 1500 डिवाइड बाई 115 13.03 13.0434 यह आगया तो मेरा अंसर आगया तो देरफोर पाउंड कितना होगा 13 पॉइंट पाउंड आपका कीरेगा 13.04347 परशन यह मैंने निकाल दिया आप तो देखो हमने यह यहां पर साबित कर दिया पर आई से मैं आपको बता रहूं आई से गरबड़ी करते आ रहा है वो यह मानता है बहुत सारे कोश्यन में कि अगर आपका डॉलर 10 परशन से बढ़ेगा तो रूपिया 10 परशन से कीरेगा और मैंने पहले पढ़ाया भी है कुछ-कुछ गधे बच्चे भी है वो बोलते नही दॉलर 10 परशन से बढ़ेगा तो रूपिया 10 परशन से कीरेगा आप सीधा हमें बता सकते थे आपने तो उनको उसकी पूरी एकदम हिस्ट्री खोल दी आपने तो आदा हिगंटा में पढ़ा दिया बे मतलब का अब हमारा समय नस्ट करो आपको तो अपनी क्लास लंबी खि रूपिया 10 परशन की राद हो एकदम सिंपल एकदम सिंपल लगेगा आपको पर बताओ गलत तो है ना त्रैक्टिकली जब तक आपको देखोगी नी गलत आपको मतलब फिर तु गलत बढ़ाना हुआ मैं आपको और मैं गलत बढ़ा कि कैसे आपके साथ गलत कर सकता हूं मै विसलत जी करके क्या आएं Mayo में यह सही करने पर या अंसर सही आएगा क्योंकि आएसा कहीं कहीं पर ये चिज़ यूज़ करते हैं जहा पर डिरेकली अंसर निकालेगा वहाँ पर आसे का अंसर वैसे ही आएगा जू यहा पर हमारा आने वाठाव है लूपक हार्चिश में दूँआ टॉलर पर पॉंट जेए richest अगर पाउंड एप्रिशेट होता है तैन परिशन से तो डॉलर कितना से ओगा कोशिं मार्ग अगर डॉअला डॉपक्रिशेशन होता है तोब ड्योट पाउंड बाई एन 0.01 ठीक है अगर एन डप्रीशेट होता है 12% तो पाउंड कितना से अप्रीशेट होगा अगर पाउंड अप्रीशेट होता है 10% तो येन कितना से अप्रीशेट होगा application mark अगर पाउंड डप्रीशेट होता है 3% तो येन कितना से अप्रीशेट होगा application mark ये आप कर किया होगी ये आपको मैंने homework दिये और homework दिये मतलब कर कि आना जी करने का मतलब कि खुद करोगी तो प्रैक्टिस हो जाएगी आपको परिशानी नहीं आएगी दिक्कत नहीं आएगी आपर तो अब मैं आपको second topic समझाने वालो और यह बहुत बहुत इंपोर्टेंट है तयार हो एकदम अच्छे से वेवब जी अब से उठाएंगे चुली दो तिन दिन बहुत ज़्यादा बीज से चल रहा था तीम का इसलिए उठानी पा रहे थे अब उठाएंगे बोलो एक बार बोलो अभी तक समझ में आये क्या बस अभी कुछ नहीं करना आपको अभी कुछ एकदम दिमाग को हलका रखो भी बस जो मैंने समझाने की कोसिस किये अभी बस दूरी बातें दिमाग में रखनी है रूपी पर डॉलर अगर 50 यह यानी 50 बाइवन तो 50 होगा डॉलर का बहुए और वन बाइफिप्टी जो है वह रूपया का बहुए इतना ध्यान में रहो अभी अगर मैं क्रक्स आपको बता हूं अभी तक जो मैंने समझाया आप यह समझो अगर मैं आपको बोलता हूं यहन पर सिंगापॉर डॉलर अगर मैं बोलता हूं 2.5 तो जो कितना समझळे न यं में अप एंडाउन होगा नीचे वाले के साथ अड्ogyसंठ करोगे akin voiture मेंमेटर में इसडी में अपेंडाउन होगा उपर वाले के साथ अड्यस्ध करोगे न्यूमेरेटर में बात खतम पहला यही जिखाया मैंने करंसी अप्रिशेशन इप्रिशेशन मै और दूसरे वाले में, दूसरे वाले में मैंने आपको क्या समझाया, दूसरे concept में, कि एक currency अगर बढ़ेगा, तो obvious सी बात है, दूसरा currency घटेगा, पर उतना से नहीं घटेगा, जितना से बढ़ा है, एक currency घटेगा, तो दूसरा बढ़ेगा, पर उतना से नहीं बढ़ेगा, जितना घटा है तो यही चीज मैंने बस एक simple line में मैंने आपको करवा दिया एक simple line लिखवा गया simple line यह रहा एक simple line से आप अराम से यह कभी भी exam में भी ऐसे करके आप निकाल सकते हो एक currency appreciate हो तो दूसरा कितना से depreciate होगा एक currency oke थोड़ी एक्जामपल करना पड़ता है तब आपको समझ में आता है हाला कि हमारी एक हंटा लगा पर हो तो बिल्कुल भी वेस्ट पूल नहीं हो वो वर्थ पूल है आगी कोशिन बहुत जल्दी-जल्दी हमारे होंगे एक घंटा मने जरूर से लगा है तो अगर समझ में आ तो जरूर से लाइट हो ताकि मुझे पता चल जाए कि रियल में कोकोनट वाटर वाली फिलिंग आई की नहीं आई है ना तो जो रिकॉर्डट भी देख रहे है वो भी समझ में आ रहा होगा मैं शूर हो चलो तो आज वा बेड़न आस्क वाला कंसेट करते हैं माल लू रूपी पर डॉलर दिया हुए 50 ओबलिक 52 अब पुलो कि तरी धूदो भाव हाँ ऐसा होता है क्योंकि बैंक अगर हम बात कर इंटर बैंक जो निकालते हैं है ना जैसे आप अरभी वगेराओं को पगड़ सकते हो तो कोटेशन देते हैं कि आप इस रेट में खरीदना बेचना कर सकते हो अब वो दुकान खोलके बैठे तो थोड़े न अपना घाटा करेंगे वो दुकान खोलके केते हैं इसे बिड़ भी कहते हैं है और इसे मास्क गल करते हैं मिंद का मतलब होता है बैंक का बाइंग演進 की और यहांस का मतलब होता है बैंक का सैलिंग रेट यहां इन dave बोल रहा है कि एक बैंक जो है न वह 50 में खरीदे और 52 में बेचेगा यनि एक customer अगर बेचेगा तो bank 50 में ही खरीदेगा और बेचेगा उसको 52 में बेंक को उनाफा हो गया बैंक जब चाहेगा 50 में खरीदेगा और बेचेगा 52 में यानि bank 2 रुपीज का क्या खा रहा है spread लुकसान उता है आप मुझे बताओ जब कभी भी आप कोई खरीदारी करते हो जब कब करना पसंद करोगी कि कम रेट में खरीदारी करना पसंद करोगी अप मेरा course से सोचो आप मेड 타 Michi假 straps हरीदना चाहता हूं तो अब ज्यादा rate में खरीदना चाहोगी कि कम रिट में अदे आप हमेशा कम rate में खरीदना चाहोगी और अगर अब बेचना चाहोगी मनलों और में जगाती में बेचना चाहते हूं तो म atau बेचना चाहूँगा उन्हीं करना चाहते चाहते यह अर लेकिन में हमेंавी rag misma रहुआ पड़ता है यह प्रोल्लम्स ठोड़ में 287 अपना घ्टा कर रह बंसस्ते में खरीदना चाता है खरीद रहा है बेंक महेंगे में बीचना चाता है बीच रहा है और जिस बज़े से हम रोते हैं कस्टमर के point of view से सोचना है आपको हमेशा और कस्टमर हमीशा रोता है है ना तो कस्टमर हमीशा क्या करेगा पते है महेंगा में खरीदेगा customer का ये वाला जो है न ये वाला देखो ये जो है ये customer का buying rate है बदकिस्मती से customer का ये buying rate है और बदकिस्मती से customer का ये selling rate है अब मैं बिडास भी आपको clear करवाना चाहते हूँ क्योंकि बिडास और आगे conversion सिखाऊंगा मैं ये दोनों चीज़े जब मैं आपको clear करवा दूँगा तो फिर बाद में टेंसर नहीं नहीं फोरेक्स में फोरेक्स की टेंसर नहीं पूरी खतम हो जाएगी यहाँ पर तो अब मेरी बात सुना आपको ये समझ में आ गया कि customer रोएगा वो उसके आसू निकल रहे है बहुत जादा customer बोल रहा है यार मैं तो महेंगा में खरीदूंगा और सस्ता में बेचूंगा अब मुझे बताओ यहाँ पर यहाँ पर जो डील हो रहा है जैसे मार्केट में कोई इनसान बैठा है तो वो कुछ ना कुछ लेके बैठा है जैसे मैं बैठा हूँ यहाँ पर अपने कोर्स को लेके मैं कोर्स पर डील करहा हूँ मैं कोर्स का रीड बता रहा हूँ वैसे यहाँ पर किसका रीड चल रहा है क्या यह रूपिय का भाव बता रहे है कि डॉलर का भाव बता रहे है जो 50 है यह 52 है यह रूपिया का भाव है हो रहा है तो यहाँ पर बाध चल रही किसकी तो आप बताओ डॉलर का भाववे 50 और डॉलर का भाव 52 रूपिया का भाव नहीं है यह यह डॉलर का भाव चल रहा है अब मुझे आप बताओ डॉलर आप कितना में खरीद सकतो तो customer और ध्यान रहे यह जो बिडास्क है यहाँ पर आप हमेशा customer पॉंडवेसर सोचो इवन यह आप local bank हो तो bank भी यहाँ पर customer बन की खर देगा क्योंकि RBI ने एक rate fix कर दिया है अब अगर bank को भी अपने किसी के लिए खरीदना तो bank भी customer बन की कर देगा क्योंकि trading कर रहा बैंक है ना तो अगर bank भी होगा ना तो bank भी customer ही बन जाए यहाँ पर समझ में आ जाए इसलिए आपको हमेशा बिडास्क में क्या करना है customer पॉंडवेसर सोचना है और customer रो रोके जबकि वो कभी नहीं चाहेगा customer हमेशा महंगा में बाई करता है तो आपको दिमाग में दो बाते डालनी है रो रोके डालीगा दिमाग में आसु आजाए तो ले आएगा यहाँ पर जरत है ताकि आपका concept पूरा clear हो जाए आप यह बोलना customer हमेशा महंगा में खरीता है क्या चीज जो currency का quotation है वो यहाँ पर dollar है तो dollar customer हमेशा महंगा में खरीदेगा ask rate में खरीदेगा 52 में खरीदेगा और dollar हमेशा सस्ता में बेचेगा bid में बेचेगा 52 में 50 में बेचेगा तो आप मुझे बताओ यहाँ पर dollar buying rate क्या होगा फिफ्टी टू कस्टमर बैंक भी कस्टमर बन जाते है ठीक है बैंक भी जब खरीदेगा तो customer बन जाएगा तो customer के लिए dollar buying rate क्या होगा 52 होगा और dollar selling rate क्या होगा 50 होगा dollar selling rate क्या होगा 50 होगा अब मेरी बात सुनो आप मेरी बात सुने, ठीक है, आपको पता है, खरीदना और बीचने में क्या फरक होता है, जो मैं दे रहा हूँ न, वो मैं बेचता हूँ, और जो मैं ले रहा हूँ, वो मैं खरीदता हूँ, देखा जाए तो अगर आप मेरे से कोर्स खरीद रहे हो न, तो आप पता है क्या कर रह तक कि आप एक किलो टमाटर खरीद होगे तो मैं दुकानदार हूँ आप कस्टमर हूँ मैं आपको टमाटर बेच बेच रहा हूं मैं क्या करों आपको टमाटर बेच के आपसे रूपिया खरीद रहा हूं और आप क्या करों मेरे से टमाटर खरीद के मुझे रूपिया बेच तो आज की बाद जब कभी भी बाहर जाओगे ना खर्चा करने तो मम्मी को ये मत बूला कि मैं आइपोन खरीद रहा हूं मैं टमाटर खरीद रहा हूं मैं मोमो खरीद रहा हूं बूला मम्मी मैं जा रहा हूं बेचने जा रहा हूं मैं मम्मी पुछी कि बेचने जा रहा है मै रुपया बेचने जा रहो है ना तो आप देखा जातो जो रुपया देते हो ना वो आप बेचते हो देखा जातो कि जो चीज हम देते हो बेचते मालो मेरे घर में थोड़ी दिन पहले मुझे याद है मेरे घर में एक फोन था वो मैंने किसी को बेच दिया मतलब मैंने बेच है ना कुछ भी मám जो समान आप दे दे तो मतलब भीज दे तो माल लो आपकी girlfriend आपने दे तो इसे मजाग मसनी में बता रहा हूँ मैं uz Coast to हो मतलब भीज दे तो मतलब गयर चीज़ आप ले ले तो मतलब भीज दे तो वैसा ही यहां पर आप समझो अगर मैं डॉलर खरीदूंगा मतलब मैं रुपिया बेचूंगा अगर मैं डॉलर बेचूंगा मतलब मैं रुपिया खरीदूंगा एक्चेंज ही तो होने आपर अगर मैं आपसे डॉलर लूँगा तो आपको रुपिया दूँगा तो डॉलर खरीद रहा हूं मतलब रुपिया बेच रहा हूं अगर मैं आपको डॉलर दूँगा मतलब रुपिया लूँगा डॉलर दे रहा हूं मतलब डॉलर बेच रहा हूं अगर आप से कोई पूछे रुपिया का बाइंग रेट बताओ तो आप डिरेक अंसर मत देना आप मुला रुपिया बाई करना मतलब डॉलर सेल करना क्योंकि कोटेशन में पहुचना आपको रुपिया बाई करना मतलब डॉलर सेल करना तो डॉलर सेलिंग रेट रुपिया ब करना कि मतलब डॉलर कि पाई करना रुपिया करना मतलब डॉलर करने का रिट यह थी फिफ्टी-टू है बस बात खतम अभी मैं बहुत सारे एक्जामपल आपको कराने पड़ेगा तब मैं guarantee दे सकता हूं बिडास्क में और conversion में आपको कभी कोई परिसानी नहीं आएगी आजकल आपके साथ होता होगा आपका दिमाग घुम जाता है अरे left वाला लू की right वाला लू की left वाला लू दिमाग घुम जाता है दिमाग पागल हो जाता है पर जिस तरीक यह नहीं लेता हूं यह न पर डॉलर 90.50 अब मुझे अब बताओ अगर मुझे डॉलर बाई करना है तो क्या rate होगा अगर मुझे डॉलर सेल करना है तो क्या rate होगा अगर मुझे यन बाई करना है तो क्या rate होगा अगर मुझे यन सेल करना है सबसे पहले तो यह देखो quotation किसका दिया हो हमेशा quotation क्या point वेशन सोचना तब कभी भी कोई गलती नहीं होगी एक बार मैं आपको थोड़ा सा time दे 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 रहो बाद में तो चुट्कियों में करोगे एक एक second में करोगे आप बताओ quotation dollar का दिया होगे dollar महेंगा में buy करेंगे सस्ता में sell करेंगे तो dollar buy करना है महेंगा में ninety one point five zero होगा dollar sell करना है सस्ता में ninety point five zero होगा इसमें तो कोई परिशानी नहीं आएगी परिशानी आएगी आपको yen में तो yen के मामले में सीधा answer देना ही मत कभी भी आप Yen के मामले में अब ये सोचना Yen buy करना है मतलब अब quotation में पहुचोगे हमेशा Yen buy करना मतलब dollar sell करना है Yen sell करना है मतलब dollar buy करना है अब quotation में पहुच जाओ कभी गलती होगी निए आप से Problem क्या होता एक्जाम में आप सीधा Yen buy के पंड़ोगे से सोचने जिसका वो महंगा में बाई होगा, सस्ता में सेल होगा, that's it, बात खत्म. तो exam के लिए आप क्या दियों में रोखोगे, quotation जिसका दिया हुआ है, वो महंगा में बाई होगा, सस्ता में सेल होगा. तो आप बोलोगे yen, yen का तो quotation दिया हुआ नहीं है, तो yen by ये मतलब quotation वाला sell है yen by ये yen का quotation नहीं दिया मतलब quotation में पहुचो ये already quotation है dollar quotation दिया हुआ है ये already dollar है तो direct answer आया यहाँ पर quotation yen है तो yen से पहले dollar में पहुचे फिर हम answer देंगे तो yen by मतलब dollar sell dollar sell होगा सस्ते में 90.50 yen sell मतलब dollar by dollar by होगा 91.50 इस तरीके से करोगे I guarantee आपका कभी भी कोई mistake होने का chance ही नहीं scope ही नहीं है फिर देखूं आगे और देखते हैं yen by dollar हमने देखा आगे और देखते हैं SGD by dollar 2.50 2.60 के लिए मैंने अब मुझे बताना SGD sell करना है SGD by करना है क्या सीधा लिख दो में क्या सीधा लिख दो अरे भाई कोड किसका दिया होगा quotation में पहुचो आप बताओ participate करो मेरे साथ चैट बॉक्स को तो डालो chat बॉक्स में जो भी करो कुछ भी करो लेकिन participate करो केरी मिनेटिक की तरह 4 डालो लेकिन participate करो बताओ SGD अगर sell करोगे तो क्या सीधा लिख दें अच्छा sell तो सस्ता में होगा ये 2.50 लिख दो यहाँ पर SGD by by महेंगा में 2.60 लिख दो परबाद हो जाओगे आप आप ये देखो quotation dollar का दिया हुआ SGD पर dollar एक dollar का बहुद दिया हुए तो quotation में पहुचो SGD sell मतलब dollar by SGD by मतलब dollar sell dollar का quotation दिया हुआ महेंगा में by होगा सस्ता में sell होगा answer आगी आपका हाँ अगर मैं लिखता हूँ dollar sell dollar by जबकि ये quotation है तो direct इसका answer हम लिख सकते है dollar sell किसमें होगा सस्ता में होगा dollar by किसमें होगा महेंगा में होगा बताओ अराम से हो रहा है की नहीं हो रहा है यानि जिसका quotation दिया हुआ जिस currency का quotation दिया हुआ वो महेंगा में by होगा जिस currency का quotation दियावा वो महंगा में बाई होगा जिस currency का quotation नहीं दियावा है उसको अगर नहीं दियावा है तो उसको quotation में लेके जाओ फिर डिसाइड करो यानि आपको दिमाँ में इतना है रखना जिस currency का quotation दियावा वो महंगा में बाई होगा तस्ता में sell होगा चलो एक class work लेते हम EUD पर pound पता न मुझे यहां पर बताओ मुझे pound sell करना है EUD sell करना है EUD buy करना है pound buy करना है क्या करें पहले तो जिसका quotation दिया वो उसका अंसर कर लेते है pound का quotation दिया हुआ pound sell सस्ता में होगा यह 1.95 होगा participate करो यह 1.95 होगा pound buy करना है pound का quotation दिया हुआ pound buy करना है महंगा में यह 1.97 अब EUD sell मतलब quotation में पहुचो मतलब AUD cell में सीधा अंसर देना ही मत जिसका quotation ही उसका सीधा अंसर देना ही मत AUD cell मतलब pound by pound by किसमे होगा 1.97 AUD by मतलब pound cell आपको starting में थोड़ी से महनत करनी पड़ीगी पर मैं एकदम जिसे पक्का बन जोगा आप भी मेरी जिसे पक्के बन जाओगे इसमें इससे बहतर तरीका कुछ ही नहीं मैं इतने सालों से पढ़ा रहा हूँ मैंने देखा मैंने बहुत सारे तरीके आज मैं इससे बहतर तरीका ही नहीं इस तरीके से कभी भी गलती होगी नहीं आपके AUD by quotation pound का दिया होगा मतलब पाउंड सेल करेंगे इससे फाइदा क्या हो रहा है हम पाउंड में पहुंच रहे हैं और पाउंड सेल यह होगा बाई होगा बस बात खत्म मतलब आप हमेज़ा quotation में पहुंच जाओ और sell करना है तो bid ask करना है पाई करना है तो ask क्लियर रहेगा आपका दिमाग एक दम आपको पता रहेगा left वाला selling rate है right वाला buying rate है आप किसका quotation का आप quotation में पहुंच कर decision ले लो बात खत्म अब मुझे बताओ क्या मक्षन लगा की नहीं लगा यह bid ask का आपको मक्षन लगा की नहीं लगा मुझे बस इतना बताओ एक बार मुझे अगर यह bid ask मक्षन लगा तो मैं आगे proceed करता हूं में थोड़ा सा थोड़ा खेलेंगे और ज्यादा बड़ा ज्यादा उचा खेलेंगे बताओ एक बार यह bid ask का समझ में आया की नहीं है कि यह पूछ रहे कितने सालों से पढ़ा रहा हूं मैं 2016 में सीए बना था और सीए बनने के बाद दू महिन के बद में पढ़ाना चालू कर दिया था तब से बढ़ा रहा हूं मै अभी साथ साल हो चुका है बोलो मखन लगा की निले का मैंने बहुत सारा रिसेट इसमें कर रहा है बहुत टाइम दिया है मैंने और अब मैं जानता हूं कि इससी जदर तरीका नहीं होगा एकदम coconut water लग रहा है मजा रहा सबको मजा रहा आइधिंग आप लोगों मजा रहा चलो बहुत अच्छी बात है अगर मखन लग रहा मजा रहा है तो like कर दो like से मुझे पता चल जाएगा real में आपको मजा रहा है कि नहीं आ रहा है उससे मुझे पता चल जाएगा चली तो अब मैं आपके साथ थोड़ा सा में काम करता हूं मैं हमारे note से कुछ इक डेटा ले यह दो एक दम अच्छी दियान देने एक दम अच्छी से अभी और मजा आने वाले अब माल नो मेरे पास मेरे बात सुनो मेरे पास फोकेट में माल लो डॉलर है मेरे पास आप थोड़ा सा आपको मैं मेहनत कर रहाँगा ठीक है मैं मेहनत कर रहाँगा मेरे साथ मेहनत करना माल लो मेरे पास फोकेट में डॉलर है और मैं डॉलर बेच के ऐउडी खरीदना चाता हूँ आप एक बात सुनो, जो मेरे पास होगा, क्या वो मैं कभी खरीदता हूँ, क्या, आपके पास जो चीजे होती है, वो आप कभी नहीं खरीदते हूँ, जो हमारे पास होता है, यूज वाली, वो हम बेच देते हैं, जिसे मेरे पास FR की कोर्सेस हैं, मेरे पास SFM की कोर्सेस हैं, मैं बेच देता हूं आपके पास क्या डॉलर है तो क्या ये डॉलर को बेचेगा और ये बोल भी रहे कि डॉलर बेचके ये खरीदना चाहता है AUD, तो अब देखो, क्या dollar से सीधा AUD का rate दिया होगा नहीं है तो पता है क्या कर सकता है, यह dollar बेचके pound खरीद लेगा, फिर euro पर pound में pound बेचके euro खरीद लेगआ फिर euro बेचके rupiah खरीद लेगा फिर rupiah बेचके SGD खरीद लेगा फिर SGD बेचके yen खरीद लेगा फिर yen बेचके AUD खरीद लेगा मैंने जान मुझके ऐसा बनाया जान मुझके ऐसा मैंने बनाया कि आप dollar को बेचके finally AUD खरीद लोगे तो अब हम अराम से करेंगे इसमें थोड़ा सा समय देंगे ध्यान देने एक दामचेद मेरी बात सुनो मुझे dollar बेचना है क्या quotation dollar का दिया हुआ है कि pound का दिया हुआ है तो मैं सीधा decision ले नहीं सकता dollar बेचना है मतलब आप क्या bid बोल दोगे नहीं ये तो आपके दिमाग में महेंगा में buy सस्ता में sell पर कौन सा जिसका quotation दिया हुआ उसकी बात करो महेंगा में buy सस्ता में sell लेकिन जिसका quotation दिया हुआ उसकी बात करो यनि pound के में बात कर सकते है तो आप यहाँ पर यह समझो कि dollar अगर आपको sell करना है dollar 50 था हुआ होजे in hand है मतला हमें ये तो पता चलिए है कि हमें dollar बेचना है जो हाथ में होगा वो बेचेंगा और वो बेचके AUD खरी देंगे तो dollar बेचना है मतला pound क्या खरना है भाई dollar बेचना है मतला pound क्या करना है खरीदने है pound क्या करना है dollar बेचेंगे मतलब pound खरी देंगे यहाँ पर cross currency नहीं लगाँगा मैं तो simple logic से समझाँगा अबको मैं मान लो 6 अलग-अलग bank है मैं हर bank के थूँ दूसरे दूसरे bank में जाँगा और finally EOD खरीद लूँगा मैं bank A के पास जाँगा bank A को मैं dollar बेच दूँगा और pound खरीद लूँगा तो dollar बेचना मतलब pound खरीदना और pound खरीदेंगे किस पर? महंगा पर इसका quotation है उसमें पहुचो मतलब यह हमारे लिए कोई काम का नहीं आप हमेशा ध्यान में रखना आपके लिए bid या ask दूनों में से एक rate ही काम का होगा और यह वाला काम का 1.2 समझ में आया? अब बताओ dollar बेचके मैं pound खरीद लिया तो अब मैं जब bank A से बाहर निकलूँगा तो मेरे जेब में अब dollar है की pound है जो भी हो dollar मैं dollar को बेचूँगा pound को खरीदूँगा तो अब bank A से जब मैं gate से बाहर निकलूँगा तो आप मेरे pocket में क्या पाओगे? dollar 50,000 पाओगे कि उसको convert करके मेरे पास pound आगया अब मेरे pocket में क्या है? pound है अब मेरे pocket में क्या है? pound है तो बताओ मैं pound को क्या करूँ? जो मेरे pocket में होगा उसको मैं क्या करू? बेचूँगा तो अब bank B के पास यानि समझो bank A के पास तो मैंने dollar बेचके pound खरीदा था अब bank B के पास मैं pound बेचके euro खरीदूँगा समझ में आया? bank A के पास dollar को बेचके मैंने pound खरीदा अब bank BK पास मैं pound को बेच के euro खरी दूँगा तो pound को बेचना है, code भी pound का दिया हुआ है तो euro के तरह क्यों divert हो है हम मैंने ये बोला कि pound यहाँ पर खरीदा था ना अब pocket में pound है, pound को मैं बेचूँँगा और pound का ही code दिया हुआ है, तो pound को मैं बेचूँँगा किस rate पर, pound का code दिया हुआ, pound सस्ता में बेचा जाएगा महिंगा में खरीदा जाएगा, तो यह 0.95 पर बेचेंगे अंसर आ रहे हैं, चलो बहुत बड़ी, अंसर आ रहे हैं आपर अब यह समझ में आ गया, अब bank B से जब मैं बाहर निकलूँगा तो मेरे pocket में pound होगा, क्या नहीं, मेरे pocket में euro होगा क्योंकि मैंने pound बेच के euro खरीद लिया, अब मेरे pocket में euro है अब bank C में मैं जाऊँगा, तो euro को बेचूँगा, क्योंकि मेरे pocket में euro है तो बैंक सीमे मैं यूरो बेचूंगा पर यूरो का कोट दिया हुआ नहीं है यूरो बेचूंगा मतलब रुपिया खरीदूंगा जिसका कोट दिया हुआ वहाँ पोचना होता है न मैं यूरो बेचूंगा मतलब रुपिया खरीदूंगा तो रुपिया खरीदना है रुपिया का कोट खरीदना है किस पे महेंगा पे यानि ये वाला कोई काम नहीं है अब रुपिया खरीद लिया मेरे पोकेट में क्या गया रुपिया आगया अब मेरे पोकेट में क्या गया रुपिया आगया रूपिया बेचूंगा मतलब SGD खरीदूंगा SGD के point of view से सोचना पड़ेगा क्योंकि कूट SGD का दिया हुआ रूपिया बेचना है मतलब SGD खरीदना है SGD खरीदेंगे किस पे महेंगा में यह नि इसका कोई काम नहीं है SGD खरीदेंगे किस पे महेंगा में यह हमने समझ लिया अब SGD खरीद लिया बैंक D से जब हम बाहर निकलेंगे तो हम SGD लेके बाहर निकलेंगे बैंक D से जब हम बाहर निकलेंगे तो हमारे जिब में SGD होगा अब बैंक Ecom SGD बेचेंगे बैंक Ecom SGD बेचेंगे और Yen खरीदेंगे थे पा Syd progress कि सोचूंगी यह तो पता चेल गया test सच्वं ख कर देचूं गा मतलब यह ना है अब मेरे पोकेट में यह ने क्र लिए है और सोचा है मैंने SGD के point of view से इसलिए मेरा bid आगया क्योंकि SGD का code दिया हुआ है SGD तो बेचने SGD बेचया और yen मेरे pocket में आगया अब yen मैंने खरीद लिया yen मेरे pocket में अब yen लेके में क्या करूंगा yen लेके में क्या करूंगा bank F के पास जाओंगा तो yen मेरे pocket में yen बेचूंगा मतलब AUD खरीदूंगा quotation तो AUD का है yen बेचूंगा मतलब AUD खरीदूंगा और AUD खरीदेंगे किस पर महेंगा पर तो बताओ आपको अब ये पता चलिए अब हम इसके बार में conversion हम निकालेंगे ultimately क्या हमारा cost परेगा 50,000 डॉलर देने पर हमें कितना AUD मिलेगा वो मैं बाद में सिखाऊंगा लेकिन अब ये समझो इसका कोई काम नहीं है तिर्व ये जो highlight क्या हुआ इसी rate का हम यूज करेंगा इसी rate काम यूज करेंगा जो highlight क्या हुआ उसी rate काम यूज तो बोलो समझ में आया एकदम अच्छे से जी हाँ एकदम अच्छे से अगर समझ में आया तुम आगे बढ़ते हैं मैं एक और example लेता हूँ इस बार 5 बैंक का example लेता हूँ आगे बढ़ते हूँ कि मैं ऐसे random value ले रहा हूं इसका वास्तिविक्ता से कोई लेना देना यह मैंने value ले लो मेरे पास अभी मैं मानता हूं dollar 50,000 फिर से ले रहा हूं dollar 50,000 इने हैं तु बाई euro मुझे euro खरीदना है अब आप participate करो अराम से dollar 50,000 मेरे हाथ में है और मुझे क्या करना है मुझे खरीदना है dollar से रुपिया खरीदना, रुपिया से pound खरीदना, pound से yen खरीदना, yen से SGD खरीदना, SGD से euro खरीदना तो मैं dollar से क्या euro खरीद सकता हूं जी हां पर मुझे 5 अलग-अलग बैंक का सहारा लेना पड़ेगा कोई problem ही हम ले लेंगे, हम महनत कर लेंगे तो अब देखो मेरी बात ध्यान से सुनो, मेरे पास dollar है, तो dollar जो होता है वो बेचते, कितनी बार बता हूँ आपको मैं, जो हमारे पास in hand होता है, वो हम बेचते हैं तो हम dollar बेचेंगे, पर quote तो dollar का दिया हुए ने, तो सीधा decision लेके मत बोल देना कि ये वाला है बेचना है, 0195 ले लेते हैं, बेचना है, मतलब सस्ता वाला, आरे भाई रुख जा, dollar बेचना है, dollar का quote ही नहीं दिया हुए, रुपिया का quote दिया हुए, dollar बेचना है, मतलब रुपिया खरीदना है, ये हमने समझ लिया, dollar बेचना है, मतलब रुपिया खरीदना है, अब र वाहर निकलुँगा तो रुपिया लेकि बाहर निकलुँगा तो रुपिया लेकि वाहर निकलुँगा अब मेरे कोट दिया हुगा है रुपिया बेचना है मतलब पाउंड खरीदना है पाउंड खरीदना है मतलब महेंगा वाला होगा यह कोई काम का नहीं है अब मेरे पोकेट में क्या आ गया पाउंड आ गया bank B से जब बाहर निकलूँगा मेरे pocket में pound होगा bank C में मैं pound को बेच के yen खरीद लूँगा pound को बेच के yen खरीद लूँगा तो pound को बेचने का यहाँ पर में लगाई नहीं सकता क्योंकि code yen का दिया हुगा pound बेचना मतलब yen खरीदना अब मेरे pocket में क्या yen है अब मैं yen को बेचना और code भी देखो यहाँ पर yen का ही दिया हुगा yen को बेचना yen का code दिया हुगा yen बेचना मतलब SGD खरीद के मेरे पास pocket में SGD आ जाएगा अब बस यह धियान में लगा जिसका code दिया हुगा उसके हिसाफ से सोचने हैं, अब मेरे यन को बेचा, इस रेट पे मेरे पास SGD आ गया, अब बैंक EMA में SGD को बेचूँगा, SGD बेचूँगा मतलब यूरो खरीदूँगा, यूरो का कोट दिया हुआ, यूरो खरीदूँगा, मतलब महेंगा वाला पे, बोलो समझ में आया, एकदम अच्छे से, एकदम अच्छे से समझ में आया की नहीं है, बोलो, यहां तक perfect है, मतलब मैं आपको एक बार बिडास में perfect बनाना चाता हूँ, read करने में perfect बनाना चाता हूँ, इस बार आप करना, आप मुझे चैट बोक्स में बताना, मैं कुछ नहीं बताऊंगा, क्या ले लेते एक और करन्सी, आप में नहीं आ रहे हैं, कोई करन्सी बता दू, क्या करन्सी, बहुत सा रही है, टी डॉलर, पाउंड, यूरो, टी है, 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 पहले अंसर देने लगए क्या, इस बार रूपयल यही नहीं जा मुझे, चलो, यह मैंने लिया, इस बार मैं रखता हूँ, तुबाइ फिफ्टी थाउजन, टी है, टी है, टी है, टी है, इमाउंट इन हैंड, यहन है, कितना यहन है, यह नहीं पूछा, कितना यहन है, यह नहीं बता है, हमारे पास, बोलो, बहुत है हमारे पास, हमारे पास इन हैंड, जो है, वो यहन है, बहुत सारा है, हमें फिफ्टी थाउजन, यानि yen sell करेंगे और CHF buy करेंगे अब आप participate करके मुझे बताओ आप मुझे participate करके बताओ पताओ फटाफट से क्या होगा आप chat box में जो बताओगे वही लिखूँगा मैं लोग का answer आ रहा है ये वाला आप participate करो नेक्स्ट वाला बताओ क्या करना एक बर आपका मैं देख ले तो फिर चेक करूँगा सही कि नहीं है तब participate करो कि सब कोई participate करेगे आपर सब कोई participate करेगा तब मजाएगा पढ़ने का तब मजाएगा जो बोलोगे वही मैं लिखूँगा आप मैं अभी कुछ नहीं चेक कर रहा है आप जो बोलोगे वह लिखूँगा मैं जालो सेकेंड वाला भी बहुत जो नहोंने 1.5 बताया थार्ड वाला मुझे बताओ आप जो आप लोग बोले हो वही लिखने है सब को अच्छा है बहुत अच्छा है सब माटिसिमेंट करना मजा आए रहा है थी करो आप अच्छा लग रहा है अब पोर्ट वाला बताओ पोर्ट वाला बताना पोर्ट वाला भी सब ने पॉइंट ने बता है लास्ट में वेरिपाइए करेंगे पर मुझे बताओ पहले पिर्ट वाला बताना 126 लास्ट वाला बताओ लास्ट वाला बताना किसी किसी का गरवड भी हो रहा है लास्ट वाले में लास्ट वाला कितना होगा पॉइंट 0127 चलो मैं नहीं यह वाला लिख दिया अब चलो अब मजा रहा है अब आप लोग कर रहे हो ना पार्टिसेट तो मजा रहा है अब हम देखते हैं सही हो की नियों आप लोग अच्छा लेवर सब फार्टिकेट करें बहुंच लीनगनत बिदे रहे हैं कोई नहीं घंटी चितनी करोंगे उतना सीखो गया तो गलति से घपरानी की जरूवज नहीं गलति करोंगे तबी तो सीखोंगे तो तो गलति से डर्णने की जुरूत नहीं है रहे डा किल्कुल भी ना डर्णना गलति से तो डर्णना ही मत अब 19 किहां का कोड़ एम यहन नहीं यdefense ने मतलब पाउंड खरीदना एक है है pocket में dollar है अब dollar को बेचेंगे और dollar का है quote दिया हुआ कि आगे एकदम सही है dollar को बेचा तो AUD मिल गया अब AUD pocket में bank D में AUD को बेचेंगे तो AUD को बेचा 0.95 में एकदम सही है और SJD मिल गया अब SJD को बेचेंगे पर SJD का quote नहीं है SJD को बेचेंगे मतलब euro को खरीदेंगे euro का कोट है और euro तो खरीदने मतलब यह वाला भी सही euro खरीदने अब euro कखरीदेंगे pocket में euro आगया हमारे अब euro को बेचेंगे यानि CHF को खरीदेंगे मतलब यह वाला आगया बिलकुल सही आपने 100% सभी अंसर दिया है मज़ा आ गया एकदम मज़ा आ गया तो मतलब I think अब बिडास्क आपको एकदम अच्छी से समझ में आ गया अब बस एक होमवक तो बनता है आपके लिए एक होमवक तो बनता है तरल करने के लिए आपके लिए होमवक है अभी कर सकते हो तो अभी कर लेना मैं डिसकस नहीं करूंगा आप खुद करोगे झाल यह मैंने कोटीशन्स दिया आप खुद से करोगे मालो आपको क्या करना है यह करना है और यह नहीं सेल्ब करना है यूरो बाई करने और यूरो कितना बाई करने 20,000 यूरो बाई करने 20,000 यूरो बाई करने तो यह आप सेल्फ करोगे नरेंद्र को बचसर आप क्या खा रहे हो प्लीज बता दीजे हम तो सेतालू कहते हैं हिंदी में इंगलिस में क्या कहते हैं मुझे याद नहीं आ रहे हैं यह बहुत अच्छा फल होता है मुझे पसंद है तो चलो ठीक है यह वाला आप खुछ से कर लो के सेल्फ चलो डन तो यह वाला पार्ट बिडास्क मैंने आपको समझा दी अब मैं आपको समझाना चाता हूँ कनवर्सन अब प्रॉब्लम क्या मैं आपको बता दूँ बच्चे लोग कनवर्सन करते से मैं गलतिया करते है कनवर्सन करने के लिए भी मुझे अब आपको पहले कनवर्सन का कंसेप्ट समझाना पड़ेगा Conversion का concept मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ पहले But ask अलग चीज़े, Conversion अलग चीज़े मैं आपको समझाना चाहता हूँ अभी Conversion Conversion क्या है? अब मेरी बात सुने, एकदम अच्छे से ध्यान से सुने One Calculator अगर रुपीस 80 का है एकदम ध्यान से अराम से, Conversion भी एकदम मज़ा लेगे, एंटरस्ट आएगा One Calculator अगर 80 रुपीस का है, तो आप मुझे बताओ Therefore, 100 Calculator कितने का होगा आप बोलोगी 80 into 100 यहीट थाउजन रुपीस का होगा, इंपल सी बात है मतलब मैं वही कहना चाहता हूँ, रुपी पर कैलकुलेटर कर में लिखता हूँ रुपी पर कैलकुलेटर, अब दुकांदर के बास के आपने पुछे रुपी पर कैलकुलेटर बता, तो दुकांदर ने बोला 80 रुपीस पर कैलकुलेटर तो दुकांदर भाव किसका दे रहे, calculator का भाव दे रहे simple सी बात है, दुकांदर भाव किसका दे रहे, calculator का भाव दे रहे कि रुपिया का भाव दे रहे, इसको देखे बताओ, quotation दुकांदर रुपिया का दे रहे कि calculator का दे रहे, दुकांदर quotation calculator के दे रहे 80 रूपेश दुकांदर ने calculation का calculator का quotation दे दिया 80 रूपेश अब हमने उसे बोला ठीक है 80 रूपेश आपका एक calculator का दाम है therefore हमने उसे बोला therefore 500 calculator का कितना होगा मुझे बताओ 5 minute calculator का कितना होगा अगर एक calculator का दाम 80 रूपेश है तो 5 minute calculator का दाम कितना होगा आद दुकांद्र बोले यह सिंबल सी बाद है यह भी कोई पूछने बाली बाद है कर ले calculator एक calculator का दाम 80 रूपीस है तो ठीक है ऐसा लिखते है बार तो 10 calculator का दाम कितना होगा 80 into 10 800 होगा 100 calculator का दाम कितना होगा 80 into 100 8000 होगा 10,000 calculator का दाम कितना होगा 80 into 10,000 800,000 रुपे इसका होगा मतलब यहाँ पर पता है क्या हो रही है सीधी बात हो रही है यहाँ पर सीधी बात हो रही है कैसे सीधी बात हो रही है सीधी बात इसलिए पता चल रहा हो रही है क्योंकि तो का अंदर एक calculator का भाव बता रहा है आपको और आप भी सीधी बात करो 10 calculator का कितना दाम 100 calculator का कितना दाम 10,000 calculator का कितना दाम आप भी सीधी बात करो पर सोचो ना क्योई एक बंदा है जो Mentos खा के आया और वो उल्टी बात कर रहा है फिर भी रूपी पर calculator अगर 80 है तो अगर आपसे बोला जाए कि 400 रूपी इस में कितना calculator आएगा तो बताओ दुकांदर को गुसा आएगा कि नहीं दुकांदर calculator का quotation दे रहा है 80 रूपी और मैं पता उसकी उंगली कर रहा हूँ उसे मैं और दुकांदर को सुबह सुबह पहुँच गया उंगली करने को और दुकांदर के बास खैसिए उंगली करने दुकांदर को ब wines ति टहर सुरुपатиं में कितना calculator देगा बताना हright में किपना calculator रूपे में कितना इसी दुकांदर का भाउय करते हूँ और दुकांद drivesale एक calculator कदम 80 रुपय है तो 400 रुपय हम divided by 80 कर दो 5 calculator बोलेगा वो है नग अगर मैं उसे बोलूँगा 40 thousand में कितना calculator मिलेगा को करेगा 40 thousand divided by 80 बोलेगा 500 calculator यहनि आप यह समझो अब इससे में क्या logic देना चाहता हूँ आप यह समझो calculator का भाव दिया दुकानदार रहे अब अगर अब calculator की ही बात करोगे तो multiply हो रहे calculator की बात करोगे तो क्या हो रहे multiply हो रहे लेकिन वही अगर अगर अब रुपिया की बात करने लगे तो divide हो रहे तो यहाँ पर आप यह समझो रुपी पर calculator बात calculator की हो रही that is quote जो है वो given है for calculator आप समझो अगर हमें convert करना है to convert number of calculator हम multiply करते हैं to convert number of rupee हम divide कर रहे हैं मतलब जिसका quotation दिया हुआ है जहां से समझो जिसका quotation यह basic math से है मैं कोई आपको forex नहीं बढ़ा रहा भी यह basic math से कि जिसका quotation दिया हुआ है calculator का quotation दिया हुआ है calculator के बारे में बात करोगे multiply होगा calculator को convert करोगे multiply होगा रूपिया का convert करोगे divide होगे तो आपको basic आपने खुद ही बता दिया है मुझे chat box में simple सी बात है न तो आप simple सी बात है अगर एक calculator का दम 80 rupees है और आप बोलोगे कि 400 rupees में कितना calculator मिलेगा simple सी बात है दुकांदर को divide करना पड़ेगा तो वही अब मैं लेना चाहता हूँ मेरा basic में रूपी पर डॉलर में अगर मालो रूपी पर डॉलर 80 है अगर मालो रूपी पर डॉलर 80 है तो मैं अगर आपसे पूछों 500 डॉलर क्या होगा बताओ 500 dollar क्या होगा तो मैं 80 into 5 minute करूँ कि 80 divided करूँ मैं मैं क्या करूँ मैं बुलूँगा 500 into 80 कर ले क्यों 5 minute into 80 करना है क्योंकि एक डॉलर का दाम 80 रूपीज है तो 5 minute dollar का दाम 5 minute into 80 होगा 10,000 dollar का दाम कितना होगा अगर मुझे 10,000 dollar को convert करना 10,000 dollar into 80 लिख दूँगा मैं simple सी बात है लेकिन सोचो अगर मैं बात करूँगा 10,000 rupees की तो 10,000 rupees यहाँ पर आएगा कितना यह 40,000 rupees यहाँ पर आएगा यह rupees 8 lakh मतलब 500 dollar equal इतना रूपिया होगा 10,000 dollar equal इतना रूपिया होगा अगर मैं आपसे बोल दूँ की 10,000 rupees equal कितना डॉलर होगा तो आप क्या करोगे आप बोलोगे 1 dollar का दाम 80 rupees है quotation dollar का दिया होगा है मैं मजाग मस्ती कर रहा हूँ मैं counter attack कर रहा हूँ मैं 10,000 rupees में कितना dollar मिलेगा तो मैं क्या करूँ मैं 10,000 into 80 करूँगा कि 10,000 divided by 80 करूँगा मुझे 10,000 divided by 80 करूँगा मुझे 10,000 divided by 80 करना आप एक और इसमें लगा सकते हो logic कि मैंने बोला quotation dollar का दिया होगा है तो obviously बाते उपर वाला बहु कहीने के dollar का होता है मैं denominator के साथ खिलने होता हम denominator में खेल रहे पर उसको भी दिमाग से हटातो आप conversion में बस इतना सोचो convert जब आपको करना है बिडास को मैं अलग रखता हूं conversion को मैं अलग रखता हूं और आप भी हमेसा ऐसे ही करोगे मैं आपको questions जब कराऊंगा तो देखिएगा मैं बिडास को अलग रखूंगा conversion को अलग रखूंगा कभी भी कोई भी question I guarantee गलत नहीं होगा लेकिन अगर आप लोग बिडास को conversion को एक रखते हो इसलिए आप दिखना अब गलती भी बहुत करते हो और forex में आप फस जाते हो पर मेरे style में करोगे तो forex में कभी भी फस नहीं कि कोई गुझाइ नहीं दिया हुआ है उसको convert करना तो डिवाइड होगा तो देखो 10,000 रुपीज को convert करना है पर quotation तो dollar का दिया हुआ है convert करना है रुपिया को तो डिवाइड होगा फिर आगे 5,000 रुपीज को convert करना है अब quotation तो dollar का दिया हुआ है तो 5,000 रुपीज divided by 80 तो इससे हमारा dollar आ जाएगा तो 10,000 divided by 80 यह 125 डॉलर आ गया 5,000 डिवाइड इटी किया गया 625,00 तो यानि हमारा है हमारा यहां पर point क्या बनेगा note क्या बनेगा कि आपको दिमाग में अपने बैट जाएगा यह सब नहीं लिखने से भी चलते है जिस करनसी का कोट है यहीं जिस करनसी यहां पर dollar का कोट है जैसे इफ उसी को convert करना है इफ उसी को convert करना है तो multiply है फिर जिस करनसी का कोट नहीं है अगरे टिस है यहां पर रूपिया का कोट नहीं है टिफ उसको convert करना है बहुत क्या होगा डिवायड होगा यह Basic Math है कि कुछ सिखाने वाले चीज नहीं यह basic math है ठीक है यह मैंने English में लिखा है बस Hindi के sentence में लिखते है ताकि आपको दिमाग में बसा रहे है आपका Done तो एकदम अच्छे से मुझे समझ में आ गया basic मुझे एकदम अच्छे से समझ में आ गया अब मैं आपको कुछ example करवा देता हूँ फटाफट से एक बार कंवर्शन की बात हो रहे है तो आप मुझे बता हूँ 10,500 येन इकवल कितना होगा ठीक है 25 525,000 SGD इकवल कितना होगा 5000 येन इकवल कितना होगा अब एकदम simple सुच आप code किसका दिया हूँ है SGD का दिया हूँ है तो SGD को convert करना है तो multiply yen को convert करने की बात बोलोगे तो divide होगा SGD का code दिया हूँ है उसी को convert करना है तो multiply करोगे तो जैसे SGD का code यहाँ पर दिया हूँ है किसी को convert करना है तो multiply कर दोगे आप तो लेकिन yen को convert करोगे 10,500 yen को code दिया हूँ है SGD का तो divide होगा यहाँ पर भी 5000 yen को convert करोगे code दिया हूँ है किसका SGD का तो divide होगा बस बात खतम यहाँ गया 12,000 क्या 12,000 क्या है यह SGD है और इधर 5,25,000 into .8,750 यह क्या 459,375 देखो SGD को convert कर दिया तो यह yen बन गया और 5000 yen है इसको convert कर देंगे divided by 5,714 एप्रोक्स 5,714 यह क्या बन गया? SGD बन गया ठीक है? एक example एक और आप लोग के लिए करवा देता हूँ हमवर्ग नहीं दूँगा करवा दूँगा अब कि यूडी बैर रूपी ठीक है? 67,500 रूपी को convert करना कोट रूपीय का दिया हुआ है इसी को convert करना है तो 67,500 इंटू 0.0565 अंसर बता दो कितना आएगा? 10,000 एउडी को convert करना कोट रूपीय का एउडी को convert करोगे तो क्या होगा? 10,000 डिवाइड़ेड बै पता दो मुझे अंसर क्या है गा? रूपी कैसे होगा? पहले बाले का क्या होगा अंसर? यह AUD होगा दिहान रखना क्योंकि रूपीय को convert करोगे तो अब AUD बन चाएगा ना? रूपीय को convert करके तो नहीं रूपीय रहेगा दन? यह न 0.0565 है तो ठीक इतना ही कुछ होना चाहिए और नेक्स्ट वाला कितना होगा? 10,000 डिवाइड बाइड पॉइंट 0.0565 इस न आएगा? 1,7,6,9 जाता आना चाहिए 10,000 डिवाइड पॉइंट 0.0565 1,7,6,991 है 1,7,6,991 क्या होगी आपका? यह रूपिया आ जाएगा तो अब मैंने आपको कनवर्ड करना सिखा दिया अच्छे से तो मज़ा आ गया चलो कनवर्ड सन भी करना सिखा दिया अब यह जो बड़े-बड़े कोशिन जो मैंने मार कर रहा है आपको $50,000 आपके पास in hand है और $50,000 बेच के आपको क्या करना है AUD खरीदना है तो खरीदने बेचने का काम कर लिया आपने अब आपको मैं बस यह बताना चाहता हूँ कि अब आपको convert करना है आपको यह देखना $50,000 बेच के मुझे कितना AUD मिलेगा मुझे conversion करना है क्योंकि खरीदने बेचने का bid ask तो मैंने कर लिया अब problem क्या पता है बच्चे लोग यह गलती करते वो क्या करते conversion करते समय भी दिमाग में bid ask लाते जिसके चलते problem आती आपको यह अपने दिमाग में कैसे भी करके बसाना है कि conversion करते समय मैं bid ask के बारे में नहीं सोचूँगा तो खाओ कसम अभी मेरे सामने मेरे सामने भी कसम खाओ कि conversion करते समय हम कसम खाते हैं कि conversion करते समय हम bid ask के बारे में नहीं सोचेंगा तीन बार कसम खाओ नहीं खाओगे मैं आगे नहीं पढ़ाऊँगा क्योंकि मैं पहले भी बहुत बार पढ़ाया हूँ पर बच्चे ये गलती करते हैं बोलो मैं गीता पे हाथ रखे कसम खाता हूँ कि मैं कन्वर्सन करते समय मैं बिड और आस के बारे में नहीं सोचूँगा क्योंकि वो तो मैं पहले ही कड़ चुका मुझे 1.20 से मतलब नहीं है मुझे 0.96 से मतलब नहीं है मुझे 0.0106 से मतलब नहीं है मैंने बिडास कर लिया मैंने किया न मैंने ये बोला $50,000 मेरा in hand है $50,000 मेरा क्या है in hand है तो डॉलर मेरे पास फोकेट में मैं बेचूंगा डॉलर बेचके मैंने पाउंड खरीदा इस रेट पे पाउंड बेचके मैंने यूरो खरीदा इस रेट पे यूरो बेचके मैंने रुपिया खरीदा इस रेट पे रुपिया बेचके मैंने एज़ीडी खरीदा इस रेट पे बोलो जगाती ज़र की कसम खाके कहते हैं कि हम conversion करते समय बिडास के बारे में नहीं सोचेंगे हम सिर्फ multiply divide के बारे में सोचेंगे क्योंकि आप बिडास करोगे तो bid या ask सोचोगे पर जब आप conversion करोगे तो सिर्फ और सिर्फ multiply divide करना इन सारे values को इन सारे वैल्यू को multiply divide का क्यानि बिडास के बारे में नहीं सोच हुए अच्छा स्योग जी बोरे सर गीता मना करी हाथ रगने तो ठीक है जिसकी कसम खाते हो जिसको आप एक होते है न जिसकी कसम value नहीं है आप उसकी खालो अपनी ex-girlfriend या ex-boyfriend की कसम खालो इससे अच्छा और क्या हो सकते हैं अगर आप लोग यह कोई ex-girlfriend या ex-boyfriend हो उसकी कसम खालो अब तो मचा आगे हैं न हम अपनी ex-girlfriend या ex-boyfriend की कसम खाके कहते हैं कंवर्सन करते समय बिडास के बारे में नहीं सोचेंगे हाँ अपने employer की कसम खालो यह आई से की कसम खालो पर कसम खाना पड़ेगा कि अब देखो मुझे यह निकान लिए कि 50,000 डॉलर एक्वल कितना AUD होगा तो देखो यहां देने अग्दम अच्छे से हाँ सब सी यह प्रिंसिपल की अपने अगर किसी की ex-girlfriend बॉयफ्रेंड है जिससे आप हेट करते हो नहीं उसकी कसम खालो जिसने आप सबसे ज़्यादा हेट कर तो उसकी कसम खालो अब मजांग मस्तिक हदम अब देखो 50,000 डॉलर 50,000 सोरी 50,000 डॉलर है जिसने हमें convert करना into EUD तो सीधा कैसे convert करेंगे पहले तो दिखो 50,000 डॉलर हे कहां पर यह रहा तो डॉलर को पहले पाउंड में convert करना है बताओ convert करना है 50,000 डॉलर को पर कोट क्या डॉलर का दिया हुआ है कि पाउंड का दिया हुआ है convert करना है मुझे 50,000 डॉलर को पर कोट किसका दिया हुआ है डॉलर का दिया हुआ है कि पाउंड का दिया हुआ है convert करना है 50,000 डॉलर यह रहा 50,000 डॉलर को convert करना है कोट तो पाउंड का दिया हुआ है तो क्या करें multiply कि divide kuart dollar का नहीं दिया वा जिस currency को convert करना उसका quote नहीं है मतलब divide होगा कौन सा ये वाला जो आपने Tick कर रखा हुआ 1.22 से divide होगा 1.22 से divide होगा तब moment आपने 1.22 से divide कर दिया अब ये क्या बन गया पते हैं ये बन गया pound अब ये dollar नही 여 हो ये 50,000 dollar था 1.22 से divide करते भी ये बन गया क्या pound अब pound बन गया अब bank B में जाएंगे convert करना है pound को quote दिया हुआ pound का मज़ा आ गया तो multiply होगा तो the moment आपने 0.95 से multiply किया अब ये पूरा का पूरा बन गया euro है ना पहले दिखो 50,000 डॉलर था 50,000 डॉलर को हमें convert करना है pound में तो dollar को convert करना है quote दिया हुआ pound का dollar को convert करना है quote दिया हुआ pound का तो मैंने बोले divide कर दो steam का quote नहीं दिया हुआ ये divide करते अब ये बन गया था pound अब bank B में हम गये हमने बोला pound को convert करना है quote भी दिया हुआ pound का तो multiply कर दिया, तो multiply करते अब ये pound से बन गया euro अब euro को convert करना है euro को मैं shortcut में करा रहा है और detail में करा था तो 67 step लग जाएगा, उतना आपके बाद समय नहीं ये exam में भी, है न, तो आप ये समझो, euro को convert करना है, अब 0.95 से multiply करते ये पूरा entirely euro बन गया अब देखो, bank c में जाएंगे, euro को convert करना है quote euro का नहीं दिया हुआ है quote दिया हुआ है, quote दिया हुआ है quote euro का नहीं दिया हुआ है, और euro को convert करना है यानि divide नीचे तो जैसे आपने divide किया अब ये euro बन गया, क्या रुपिया अब euro से ये रुपिया में convert हो गया, देखो पहले dollar था, 1.22 से divide करती है, pound बन गया, फिर 0.95 से multiply करने पर ये euro बन गया अब 0108 से divide करने पर ये रुपिया बन गया, रुपिया को convert करना है, quote दिया हुआ है देखो, रुपिया का नहीं दिया हुआ है, SDD का code दिया हुआ है, तो बताओ क्या होगा divide, इतना level तो exam में आता ही नहीं, जितना level मैं आपको करा रहा हूँ, मैं तो आपको एकदम highest level की तयारी करवा रहा हूँ, मैं सच बता रहू, इतना level exam में आता ही नहीं है इस्ते छोटा ही level आयो, पर फिर भी मैं highest level की तयारी करवा रहा हूँ, तो आप देखो, 51 से आप क्या करोगे, divide करोगे, क्यों, क्योंकि रुपिया को convert करना था, code SZD का दिया हुआ था, रुपिया का code दिया हुआ नहीं था, तो मैंने divide किया, divide करते ही, ये बन गया SZD, अब SZD को convert करना है, code भी SZD का दिया हुआ है, मज़ा आ गया, multiply होगा तो ये multiply करते ही, अब ये क्या बन गया, yen बन गया SZD को convert किया, yen में अब ये yen बन गया, अब yen को convert करना है, code दिया हुआ AUD का तो divide होगा अब देखिए, आ जाएगा आपका AUD का पटापट से मुझे बताओ, पटापट से मुझे बताओ, कितना AUD समझ में आया कि नहीं है, सचीन जी कह रहे है, सर काफी आसान कर दिया आपने, हाँ, अगर मन लगा के पढ़ रहो मेरे साथ, तो बहुत आसान लगेगा, दो घंटा हुआ है, में दो घंटे में हमने मेन कोर पार्ट हमने सीख लिया भी, और बिडास्क अलग रखना है, ध्यान रहे और कन्वर्सन अलग रखना है, बदाओ, ये हैं, अब मैं उल्टा भी सिखा रहा हूँ, देखो, मालों ये में कहता हूँ, सब कंसर सही है, अब मुझे एक चीज़ और आपको बताना है, बहुत ही इंपोर्टन चीज़, विप्टी धाउजन डॉलर बेचके, आपको इतना एयूडी खरीदने को मिल रहे, आपको इतना एयूडी खरीदने को मिल रहे है, अब अगर मालों मैं पहले ये कहता, मैं पहले से ये कहता, कि मैं डबल त्री, टू डबल फोर एयूडी खरीदूँगा, तो कितना डॉलर बेचना पड़ेगा, बात वह ये बात सेमी है, मैं सेमी बात बोल रहा हूँ, मतलब मैं ने पहले ये बोला, 50,000 डॉलर बीचने पर, इतना एयूडी खरीद पाऊंगा, अब मैं उल्टा गुमा दे रहा हूँ कोशिन को, मैं आपसे भी ये सवाल पुछना चाहता हूँ, कि इतना एयूडी खरीदने के लिए, कितना डॉलर बीचना पड़ेगा, आप बोलो है सर क्या मजाग करो, ओवियस नी बात है 50,000 डॉलर नी तो बीचना पड़ेगा, जी हाँ, पर हम इसको निकालेंगे, पर इसको भी हम निकालेंगे, महनत करके निकालेंगे, एकदम सही है, आप बोलो, आप अगर बोलोगे, हाँ, आप बोलो, सर मजाग करो, 50,000 डॉलर बीचने पर, इतना एयूडी खरीद पा रहे हैं, तो इतना एयूडी खरीदने के लिए, ओवियस सी बात है, 50,000 डॉलर, पिचना पड़ेगा, मैंने राउंड ओफ कर दिया बस इसको, डबल त्री, टू, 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 पॉइंट नैंवन को, डबल त्री, टू, डबल फॉर, मैंने राउंड ओफ कर दिया, इम्बल ती बात है, है न, तो बस मैं इसको सॉल्व करके, हम लोग करेंगे, तो अब देखो, डबल त्री, टू, डबल फॉर, ये एउड है, अब एउड कहां पर है, एकदम नीचे में उल्टा जाना पड़े, तो देखो, एउड को कनवर्ड करना है, कोट भी दिया हुआ, एउड का, तो टू जिरू टू से क्या होगा, मल्टिप्लाई होगा, एउड को कनवर्ड करना है, कोट भी एउड का दिया हुआ, तो टू जिरू टू से मल्टिप्लाई कर देंगे, जब मोमेंट मैंने टू जिरू टू से मल्टिप्लाई कर दिया, अब ये बन गया yen AUD convert होगे न अब yen पे अब yen को convert करना है coat yen का नहीं दिया हुआ है तो divide होगा तो divide करूँगा 95 से तो ये SGD बन जाएगा अब SGD को convert करना है coat दिखो अब उल्टा जा रहा हूँ क्योंकि AUD यहाँ पर था है से सुरुआत हो रही है तो AUD को मैंने convert किया yen पे है ना AUD का code दिया होगे तो yen पे convert हुआ अब yen को मैं SGD में convert कर रहा हूँ तो yen को convert कर रहा हूँ coat SGD का दिया होगे मैंने divide किया तो ये SGD बन गया अब SGD को convert करना है code भी SGD का दिया होगे तो multiplier हो जाएगा इसको multiplier करते यह rupia बन गया अब rupia को convert करना है code भी मझेदार की बात है rupia को convert करना है code किसका दिया हुआ है रupia का ही code दिया हुआ है तो फड़ से क्या होगा multiply होगा 0108 तो इससे multiply करते है अब यह euro बन गया अब euro को हमें करना है convert पर quote दिया हुआ है आप देखो pound का यानि euro का quote नहीं दिया हुआ है तो divide होगा इससे divide करते है यह बन गया क्या pound अब pound को convert करना है और quote दिया हुआ है किसका pound का ही quote दिया हुआ है रुख जो रुख जो pound को convert करना है code भी pound का दियावत हो क्या होगा multiply होगा 1.22 से multiply हो जाएगा जगा की कमी हो 1.22 से multiply करते हैं अब ये dollar बन जाएगा तो कितना dollar आ रहा बता दो कितना dollar आ रहा obvious ही बात है क्या कर लो 50,000 dollar एप्रोक्स आ जाएगा आपका 50,000 dollar एप्रोक्स आ जाएगा आपका दूसरे वाला भी कर लेते हैं फटा फट से आज बिडा स्कोर कनवर्सन आपको समझा के भी बीचूंगा 50,000 ले लिए मैंने अंकी जी कुछ गरबड किया आपने 50,000 एप्रोक्स आएगा इतना फरक तो नहीं आएगा 49,500 कुछ गरबड़ी किया आपने या फिर इससे multiply नहीं किया होगा 1.2 कुछ तो गरबड़ी किया 50,000 आ रहे है वाउ यस तातिया नाइस टूसी अच्छा आपस में बाते करो चलो करो कोई नहीं तो अब देखो यहाँ पर आप अब मैं next question की बात करो देखो यहाँ पर भी देखो मुझे 6 बैंक का 5 बैंक का सोरी डेटा दिया हुआ मुझे 5 बैंक का डेटा दिया हुआ है मेरे पास $50,000 in hand है मुझे Euro buy करना है मेरे खाल से अब यह खुद भी कर लोगे के बारे में नहीं सोचेंगे क्योंकि हम पहले ही कर चुके होंगे पिडास्क अलग से करना है कनवर्सन अलग से करना है दोनों को मिलाओंगे घटना घटी घटना घटी की आप बरबाद हो जाओगे अब यह देख लो तो यहाँ पर $50,000 को convert करना है कोट दिखो $ यह रहा नीचे नहीं उपर है $ उपर है कोट रुपिया का दिया हुआ तो डिवाइड होगा $0.09 डिवाइड करते हिए रुपिया बन गया अब रुपिया को convert करना है कोट दिया हुआ है रुपिया का नहीं दिया हुआ कोट तो फिर से divide होगा अब ये बन जाएगा क्या pound pound को convert करना है quote फिर से pound का दिया हुआ नहीं yen का दिया हुआ तो फिर से क्या होगा divide होगा अब ये बन गिया पूरा का पूरा yen अब yen को convert करना है quote yen का दिया हुआ तो multiply हो जाएगा अब ये बन जाएगा SGD, अब SGD को convert करना है, पर quote दिया हुआ euro का, तो फिर से क्या हो जाएगा, divide हो जाएगा, point 66 1.66 हो जाएगा तो इससे भी आपका answer आजाएगा, आप ऐसा मत करना exam में कि right वाले सारे divide कर देता हूँ, left वाला multiply कर देता हूँ, ऐसा अब काम मत करना बरबाद हो जाओ, कहां गलती होगी आपको भी पता नहीं चले, तो यह सब thought card में आपको बताऊँगा, भी ने, आप करना है भी बद, यह तो आप तो सुचोगे, सर देखो न, सारे right वाले जो है, वो देखो सारे divide हो रहे है, left वाला जो है multiply हो रहा है, यह सोचने में ही बरबादी हो जाएगी आपके, यह सोचने में बरबादी हो जाएगी, क्योंकि अगर मैं second अलग, उल्टा point of view रखता तो बरबाद हो जाता तो इसलिए ऐसा सोचो ही मत अभी विलाल के लिए तो ऐसा सोचो में एक पूरे पके strong बन जाओ, फिर वो सब सोचकर सोचना अगर मन होगा तो, तो इसका अंसर आप खुछ से निकाल लोगे, I think आप खुछ से निकाल लोगे, अब मैं दूसरा आपको करवाता हूँ अब मैं दूसरा आपको अब देखो, मुझे 50,000 CHF को बाई करना है मेरा amount in hand, जो वो कितना yen है मेरे पास yen हाथ में तो मैंने वो yen बेचके pound खरीदा था, याद होगा आपको मेरा pen का charge खतम हो गया ये देखो, मैंने पहले yen को बेचके pound खरीदा था दिखरे आपको screen पे फिर pound को बेचके dollar खरीदा था, फिर dollar को बेचके AUD खरीदा फिर AUD को बेचके SGD खरीदा, फिर SGD को बेचके euro खरीदा फिर euro को बेचके मैंने CHF खरीदा तो ये सारा मैंने bidass का काम तो कर लिया अब conversion करते समय क्या मैं bidass के बारे में सोचूंगा मैं नहीं सोचूँगा Canversion करते समय Bidass के बारे में मैं कैसे करूँगा देखू मैं बुलूँगा 50,000 CHF Denver करना हूं चै Nissin करना हूं करना ही नीचे ले लेता हूं कां पर है CHF यह रहा नीचे है और मैंने बोला था Conversion करते समय बिडास के बारे में नहीं सोचने 50,000 CHF मुझे convert करना है code दिया हुआ है CHF का conversion भी CHF को करना है इपड़ तो 50,000 लिखते हों में तो देखो 50,000 CHF को convert करना है code भी CHF का दिया हुआ है तो मतलब क्यों होगा multiply यह multiply करते हैं यह euro बन गया यह पूरा बन गया euro अब euro को convert करना है मजे की बात है euro का ही code दिया हुआ है तो फिर से multiply अब यह बन गया पूरा SGD euro बन गया अब SGD अब SGD को convert करना है code दिया हुआ है AUD का SGD का नहीं दिया हुआ है मतलब divide और जो highlight किया हुआ तो यह करते हैं अब यह बन गया क्या AUD बन गया अब AUD को convert करना है code दिया हुआ है dollar का AUD का नहीं दिया हुआ है आगे वाले बैंग में है न code दिया हुआ है dollar का तो फिर से 1.10 divide होगा अब यह करते हैं बन गया पूरा dollar तो dollar को convert करना है Quote दिया होए Pound का Centaur को convert करना है Quote दिया होए Pound का तो फिर से divide यह कर दिया हमने यह करते यह बन गया पूरा का पूरा क्या Pound अब Pound को convert करना है Quote दिया होए Pound का तो multiply होजाएगा तो आप यह समझो आप अगर वही अगर BIDAS score conversion को यहां पर मिला के देखना एक बार आप गलती कर बैठो पिडास को और conversion को मिला के देखो कि आप गलती कर बैठो कि आप बोलोगे देखो पहले तो CHF को convert करना हो तो आप क्या सुचू कि बते हैं पर गलती कैसे होती है मैं आपको बता दे रहूँ एक साथ करने पर आप बोलोगे 50,000 CHF को convert कर रहा हूँ तो CHF को convert करूँगा पहले यूरो में तो CHF बेचूँगा CHF का code दिया हूँ है बेचूँगा मतलब इस rate पे आप 0125 ले लोगे पका अभी यह करोगे क्योंकि आपको देखीगा 50,000 CHF convert करना है है ना तो 50,000 CHF convert करने के लिए आप सोचोगे अच्छा CHF को पहले यूरो में convert करना है आप बोलोगे CHF बेचेंगे CHF बेचेंगे CHF का code दिया वह यह आ जाएगा पर आप बुडबक आप यह नहीं देखें कि CHF तो हमें खरीदना है हम तो 50,000 CHF खरीदना चाहते है हम बेचना कहां चाहते है और आप conversion करते समय बिडास को बीच में ले आओगे आप अगर आप परबाद हो जाओगे अब देख लो अगर आपको मलब बिडास और conversion दूनों को मिलाना है और यह वाला question में आप गलती 100% कर दो इसलिए मैंने का पहले देख लो क्या खरीदना बेचना है वो करने के बाद conversion करते समय खरीदने बेचने के बारे में नहीं सोचना मैं लिग दे तुना पर At the time of conversion never think about bid just multiply और डिवाइड एक्स गर्फ्रेंड या फिर एक्स बॉइफ्रेंड या फिर आई सी आई की कसम और अगर आप बोलोगे तो इसकी कसम बॉस की कसम तो आपका एम्प्लोयर है है न चलो जी आप देखों यहाँ पर अब मुझे आप बता दो इसका अंसर कितना रहा है अंसर कितना रहा मुझे बता दो वन डबल जिरो डबल फ़े फोरेट यह क्या एगा इतना यहन बेचना पड़ेगा यह अगर हम इतना यहन बेचेंगे तो हमें 50,000 CHF मिलेगा इतना यहन बेचने पर हमें 50,000 CHF मिलेगा अब मैंने पूरा आज की क्लास में तो मैंने आपको पूरा इकनसेप्ट समझा दिया कोई बात नहीं आज की क्लास हम सौट ही रखते है धाई घंटा की क्लास हमने रखा सौट रखते हैं और कल की क्लास में अब हम बहतरीन तरीके से कोश्चन कर पाएंगे अब हम कल की क्लास से बहुत अच्छे रिसे अराम से कोश्चन कर पाएंगे फटा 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 से हम कवरिज करेंगे कल की क्लास से यह बहुत depreciation depreciation और दूसरा Bidask or Conversion तो आज का मैं क्रक्स आपको बतातू हूं आज मैंने क्या-kya सिखा है आज मैंने ज्यादा कुछ नहीं सिखाया पहले appreciation depreciation शिखाया जिससे premium discount भी बोल सकते वहां पर मैंने आपको यह कहा था पहले तो मैंने concept यहीं सिखाया था कि रूपी पर डॉलर 80, 80 मतलब 80 बाई 1, तो डॉलर का भाव क्या 80 है और रूपिया का भाव क्या 1 बाई 80 है, तो डॉलर अगर increase या decrease करना है तो numerator में plus या minus करोगे, रूपिया increase या decrease करना है तो denominator में plus या minus करोगे, ये मैंने आपको सिखा तो फिर उसके बाद मैंने आपको ये भी सिखाया कि एक currency अगर appreciate करेगा तो दूसरा depreciate करेगा, वो concept मैंने आपको अच्छे न सिखा है, मैंने बोला 100 plus अगर 10% appreciate करें 110 होगा, फिर से 100 में पहुचाओ, तो देखो कितना depreciate हो रहा, आपका depreciate निकाल जाएगा, अगर 100 में 10% depreciate हो रहा तो 100 से 90 होगा, फिर से 90 से 100 में पहुचाओ, तो कितना appreciation हो रहा पता चल जाएगा, तो appreciation अगर है तो depreciation निकालोगे, depreciation अगर है तो appreciation यह appreciation appreciation सिखाया फिर मैंने आपको पढ़ाया bidask और conversion बिडास करते से में मैंने बोला आप रो रोक ये customer point of view सो सोचोगे अगर रुपी पर dollar 50 ओब ले 52 दिया हुआ है ये भाव dollar का दिया हुआ है तो dollar महंगा में खरीदेंगे सस्ता में बेचेंगे dollar महंगा में खरीदेंगे सस्ता में बेचेंगे तो रुपिया अगर रुपिया खरीदना तो उस पर decision मत लो रुपिया खरीदना मतलब dollar बेचना और dollar बेचेंगे सस्ता में रुपिया बेचना मतलब डॉलर खरीदेंगा रुपिया बेचना मतलब डॉलर खरीदेंगे डॉलर खरीदेंगे महेंगा पर यह मैंने आपको समझा दी दम अच्छी तरीके से बिडास आपको मैंने क्लियर कर रहा है और उसी तरीके से मैंने आपको बहुत सारे बिडास आपको समझाए कि आपक यह देखो कि इसको खरीदना है अगर जिसका कोट दिया वह उसको खरीदना है महेंगा उसको बेचना सस्ता जिसका कोट नहीं दिया वह उसको खरीदना बेचना है तो फहले कोट में पहुचो और फिर decision लो आप समझ में आप फिर बात आती ही conversion की conversion करते समय सिर्फ multiply divide के बारे में सोचेंगे buy और sell बिडास के बारे में नहीं सोचेंगे क्योंकि वो already हम कर चुके रहेंगे बिडास का काम हम already कर चुके रहेंगे conversion करते हैं समय सी multiply divide के बारे में सुच जिस currency को convert करना है और code भी अगर उसी currency का दिया हुआ multiply हो जाए जिस currency को convert करना है code उसका नहीं दिया हुआ तो divide हो जाए इतना ही अगर आप दिमाग में रख लोगे यह वाला part अगर आप दिमाग में रख लोगे that's all बात खतम आज का इतना ही करक्स था जो last में मैंने आपको revise भी करता है तो I hope आपको पूरा अच्छे से clear हो गया होगा and इसका board notes हो है यह आपको google drive में मैं डाल दूँगा मैं अभी ही डाल देता हूँ आज की और अब आपका कोई query है कुछ भी है तो मुझे पूछ सकते हो Google drive में मैंने अल्रेड़ी कोशन में डाल रखा हुआ है और जो भी notes है वो भी मैं Google drive में डाल दिया करूँग चलो तो मैं यह Google drive में डाल देता हूँ अभी के अभी क्लास के साथ साथ डाल दिया तो पहली क्लास आप YouTube से देख लीजेगा सौफटर में अभी अप्लोड नहीं होगी बाकी रेगुलर कल सौफटर में क्लास होगी एंड कल से रेगुलर आपका सौफटर में चलेगा एंड मैं आपको mobile नमबर फिर से दे दूँग अगर किसी को सौफटर में एक्सेस नहीं मिला कोई परिशानी है तो वो बात कर सकते हैं टीम से बोलो जी समझ में आया मज़ा आया एकदम अच्छे से पूलो अंकिता जी जिसको भी सौफटर का लिंग नहीं मिला मैं एक नमबर दे रहा हूँ उस नमबर पे कॉल करहो गया आप और अपना पेमेंट स्क्रीन जो भी पेमेंट के और ओर ओर नमबर दोनों बता दो गए तो आपको दे देंगे मैं नंबर आपको दे रहा हूँ मैंने टेलिग्राम में दिया description में link है link से आप टेलिग्राम में भी जा सकते हूँ टेलिग्राम में भी मैंने team का नंबर दिया हुए आप ले लो software का access जिसको भी नहीं मिला है 78659 ति वही लोग कॉल करना 78659-3287 इसमें कॉल करना ठीक है कल की class timing में बता देता हूँ कल FR होगा 10.30 a.m. को और SFM होगा 4.30 p.m. को कल से regular यह time रहेगा आज पहला दिन था कल FR 10.30 a.m. को होगा SFM 4.30 p.m. को होगा जिसको class लेनी है तो वो हमारे website प्रतिक जगाती.com से ले सकते देस्क्रिप्शन में लेंगे फास्टर बेच FR, SFM दोनों का FR का भी फास्टर बेच SFM का भी फास्टर बेच अगर आपको class लेनी है अब हमारे website प्रतिक जगाती.com से ले सकते हो आज की class यूटब में थी कल से यूटब में नहीं रहे लएगे classes अच्छा मैंने तो लगाया नहीं उख जाओ, उख जाओ, घलती हो गए गलती हो गए मैरे से एक्स्ट्रीम्ली सौरी माफ करना मुझे यह देखो मॉबाइल इस नंबर पर कॉल करना जिसको सौफ्टर का एकसस नहीं मिला है एफ़ार और एस एफम इस टाइमिंग में हमारी रूट चलेगे ठीक है और अगर को दिक्कत है तो मुझे टेलिग्राम कर सकतो एड डीव मेरे टेलिग्राम में वह भी दिआ हो मैं टेलिग्राम चैनल में मैं अपना ID दिया होगि Ouzer नेम ट्रै फ्रीग्रों में आप मुझे टेलिग्राम कर सकते हो कर रिप्लाइए नीए इस रोलिगो बहुत इस से तो मैं नहीं reply कर पाई इतने सारे messages हो गए तो फिर भी मैं देखूंगा तो मैं reply कर दूँगा इस पर message कर दें को कि साथ बजी से साथ बजी तक चलेगा साथ maximum सेवन फिप्टीन जाई गंड़े से दो गंटा चालिज मिंट 45 मिंट के हमारी आज की class आपको बहुत मज़ा आया एंड अगर आपको मज़ा है तो लास्ट में जाते जाते एक कम जरूर से कीज़ेगा लाइक कर दीजेगा तक अगर मुझे लगे कि हाँ आप लोग को मज़ा आयरा समझ में आया एक यह दिन दो आप रहेंगे एक दिन तो मौ रखेंगे ठीक है यह तो मैं पागल हो जाऊंगे और आपको पसंद आए तो जरूर से लाइक जरूर कीज़ेगा नहीं पसंद आए तो मतला किये लाइक और अभी से प्रेक्टिकल चेक्टर वाइस सोचो है न पोशन बेंग आपको प्रिंट करा लेना है अलिए साथसा जैसे जैसे उसको रखो प्रेंट कराई और अभी आज में पोई ओमवर्ग नहीं दे रहां को आज आपको हमवर्ग क्या रहेगा यह सारे कोशिंट जो हैं भी कोई homework नहीं आज, कल से मैं questions भी कराऊंगा, आपको भी homework दूँगा, और बाकी questions जब कराऊंगा, तो LDR mark भी करवा दूँगा, क्या क्या आपको practice करना, FR और SFM दोनों में mark करवाते रहूँगा, side by set साथो साथ चलते रहेगा वो, तो I think अब हम अलविदा ले सकता हूं में, करूँगा, ज्यादा तो समय नहीं दूँगा, पर थोड़ा देने के process ज़रूर रहा, तो बोलिए, ठीक है, हाँ, पूरा हम best courses करेंगे, cover करने का अच्छी तरीकास है, हलाकि बाकिया भूलना मत यह faster batch है, ठीक है, चलो धवल जी, love you so much, आपको भी, love you too, ठीक है, audio revision मिलेगा मैंने 430 का commit किया हुआ सबको, तो 430 रखना पड़ेगा, पहले से, वह commitment क्या हुआ है, और जो भी live नहीं देखना चाहता है, वो recorded देख सकता है, यह classes recorded upload हो जाएगी, software में, अगर आपको live नहीं देखना है, तो बाद में अब recorded भी देख सकते हूँ, ऐसा नहीं कि बाद में अब recorded भी अराम से देख सकते हैं, चलो, जेव होलेनाथ, एंड बाई बाई एवरिवन, ठीक है, बाई बाई, कल मिलते हैं वापस से, कल, और बेस्ट रहेगा, किसी को भी अगर कोई classes में, मैं तो बोल रहा हूँ कि अराम से करो, FR सूबे करेंगे, SFM सामको करेंगे, अराम स साथ साथ में हो जाएगा, साथ साथ में खत्म हो जाएगा, जैन, चलो, बाई बाई